हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल TH_CLASSES पर। हमारा मोटो है वी टीच अचीव, यानी हम पढ़ाएं और आप सभी अपनी लाइफ में सक्सेस अचीव करें। मैं इस चैनल की होस्ट तनु लेकर आ गई हूँ आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो। इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं, जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे चैनल पर चल रही है आपके important chapters with question answers उसकी मैराथन, जिसमें हम आपको सारे इंपॉर्टेंट चैप्टर्स करवाने वाले हैं, चाहे वो 10th class के हों या फिर 12th class के। Hindi medium and English medium, all the students and all the mediums are also available on this channel. ठीक है, तो आप सब सभी को सारे चैप्टर्स मिलने वाले हैं, बट हम वही चैप्टर्स करवाएंगे आपको जो इंपॉर्टेंट होंगे, वो जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा बार पूछे जाते हैं। ठीक है, तो ये चैप्टर आज मैं करवाने वाली हूँ जो कि है आपका, जिसका नाम है प्राचीन विश्व, क्लास 10th वाले बच्चों के लिए Hindi Medium में, और ये है social Science का पहला चैप्टर। ठीक है, तो इसके लिए काफ़ी ज़्यादा बच्चों की डिमांड आ रही थी, जिसको मैं आपको बिल्कुल क्लियरली समझाने वाली हूँ, बिल्कुल डीपली समझाऊंगी। बस वीडियो को आपको बिल्कुल एंड तक देखना है ताकि आपको सारी चीज़ें अच्छे से क्लियरली समझ में आ जाएं। और मेरी गारंटी है, अगर आप वीडियो को अच्छे से समझ समझ कर देखते हो, जो मैं आपको बताऊंगी उसको आप अच्छे से देखोगे, तो आपको कोई भी एक्स्ट्रा चीज़ पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, कोई भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर किसी और चीज़ को देखने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप खुद ही इस चैप्टर के आंसर देने के लायक बन जाओगे। तो बस इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आप चाहते हैं मैं ऐसी ही वीडियोस आपके लिए लाती रहूं, जल्दी से बेल आइकॉन प्रेस करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि सारी आपकी एग्ज़ाम की तैयारी वो बहुत और अच्छे से हो जाए, क्योंकि आपके एग्ज़ाम की तैयारी की पूरी जिम्मेदारी हमने ले रखी है। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। इससे पहले वीडियो को शुरू करने से पहले ही आप लाइक कर दो, क्योंकि आप आगे देखोगे कि हम बहुत अच्छे से आपको समझाने वाले हैं और आपके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत भी करते हैं, तो लाइक तो बनता है। और साथ ही साथ कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगती है, ताकि मुझे फीडबैक भी अपना पता चलता रहे कि आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। स्टार्ट कर लेते हैं। चैप्टर का नाम ही है प्राचीन विश्व। अब प्राचीन का मतलब होता है पुराना, ठीक है। चैप्टर का टाइटल मैं हमेशा समझाती हूँ आपको, पुराना। और विश्व का मतलब आप सभी को पता है वर्ल्ड या फिर पूरा संसार। यानी हम इस चैप्टर में क्या पढ़ने वाले हैं, बेसिकली चैप्टर के टाइटल से ही पता चल जाएगा। पुराना संसार यानी पुराना विश्व कैसा था, पुराना वर्ल्ड कैसा था, आज का जो नया वर्ल्ड है उससे पुराना वर्ल्ड किस तरीके का था। तो इससे पहले हम इंट्रो पढ़ेंगे, चैप्टर में क्या इंट्रोडक्शन दिया गया है वो पढ़ेंगे। आपने अपने पुरा इतिहास, पुरा इतिहास यानी पुराने इतिहास के विषय में सबसे पहले पहले अध्याय से जानकारी ली। अब इससे पहले एक ज़ीरो अध्याय था यानी ज़ीरो चैप्टर था, जिसमें कि सामाजिक विज्ञान के बारे में बताया गया है। वो चैप्टर आपको चाहे तो आप पढ़ सकते हैं, आपकी बुक में सबसे पहला चैप्टर वही है, ठीक है। इससे भी पहला चैप्टर वही है, सामाजिक विज्ञान के बारे में उसमें अच्छे से जानकारी दी गई है, सामाजिक विज्ञान क्या होता है। अगर आप चाहते हैं मैं उस पर भी वीडियो बनाऊँ तो मुझे प्लीज़ कॉमेंट में बताइएगा। एनीवेज वो चैप्टर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस उसमें थोड़ी सी जानकारी दे दी गई है पूरा पाषाण काल के बारे में और बाकी सारी चीज़ें जो भी होती हैं, ठीक है, उसको आप चाहे तो पढ़ सकते हैं। तो उसमें हमने यही जाना कि इतिहास क्या होता है वगैरह वगैरह। आपने ये भी पढ़ा कि पुरापाषाण काल में मानव ने किस प्रकार पत्थर, लकड़ी और जानवरों की हड्डियों से हथियार और औजार बनाना सीखा। तो आप सभी को पता है मनुष्य पहले जो था वो बंदर का रूप हुआ करता था। तो बंदरों को मतलब पहले उसको बंदर माना जाता था, राइट। तो उसने क्या सबसे पहले सीखा? सबसे पहले उसने लकड़ी और जानवरों की हड्डियों से हथियार बनाना सीखा या औजार बनाना सीखा। वो उसने क्यों सीखा? क्योंकि जानवर होते थे, अपनी रक्षा करने के लिए उसने ये सारी चीज़ें सीखी। ये मानव गुफाओं में रहते थे और अपने लिए खाने का प्रबंध जानवरों का शिकार करके या इधर उधर से इकट्ठा करके करते थे। आज का जो मनुष्य है उसको तो खाना पकाना आता है, गैस वगैरह सब कुछ है हमारे पास अवेलेबल, लेकिन पहले के मनुष्यों के पास ऐसा कुछ नहीं था। तो वो क्या करते थे, ना ही उनके पास घर था, घर की जगह वो रहते थे गुफाओं में और खाने के लिए वो क्या यूज़ करते थे, जानवरों को मार के खाते थे, राइट। क्योंकि उनको कृषि वगैरह के यानी फसलों का भी कुछ ज्ञान नहीं था उस टाइम पे। सैकड़ों हज़ारों के बाद, सैकड़ों हज़ार साल बाद उन्हें कृषि के बारे में पता चला, यानी खेती भी होती है, क्या क्या चीज़ें उगाई जाती हैं, ये सारी चीज़ें उन्हें सैकड़ों हज़ारों साल पत, बाद पता चली, राइट। तो उससे पहले वो सिर्फ जानवरों को मार के खाते थे, राइट। लगभग उसी समय उन्होंने पशुपालन भी शुरू कर दिया। अब उन्होंने क्या किया, जब उन्हें कृषि पता चली कि ऐसे फसल होती है, खेती की जाती है, इसके बाद उन्होंने खेती करने के लिए भी देखो, आपने आप, आपने देखा होगा, अपनी रियल लाइफ से जोड़कर चैप्टर को पढ़ोगे तो बहुत अच्छे से समझ आएगा। आपने देखा होगा कि जब खेती की जाती है तो पहले क्या हुआ करता था कि बैलों के साथ जोते जाते थे हल, इसीलिए तो खेती के साथ साथ हमें बैलों की भी ज़रूरत थी, तो इसीलिए उसने क्या किया, गायों को पालना शुरू किया या फिर भेड़ बकरियों को पालना शुरू कर दिया कि भाई दूध भी मिलता रहे, इसके साथ साथ खेती भी, फसलें भी हो जाए। वह ये इसलिए कर पाए क्योंकि आदि मानव ने अपने रहने के लिए ठिकाना ढूंढ लिया था। पहले के जो आदि मानव थे वो इधर उधर घूमते थे, लेकिन अब उन्होंने ठिकाना ढूंढ लिया, इसलिए उन्होंने खेती करना, पशुपालन करना स्टार्ट कर दिया था। इसी कारण वह कृषि करने में भी सफल हो पाया। पाषाण युग के बाद आया धातु युग। सबसे पहले आपका पाषाण युग, पाषाण का मतलब ही होता है पत्थर, ठीक है। पत्थर का युग यानी जहाँ उसने पत्थर, यहाँ पे आपने देखा ना, पत्थर, लकड़ी और जानवरों की हड्डियों से औजार बनाया, यानी वो था पत्थर वाला युग, पाषाण युग। और उसके बाद आया धातु युग। धातु आपको पता होगा, जो ये सब आप देखते हो आज के टाइम पे, लोहा और बाकी सारी स्टील वगैरह, ये सारी जो धातु हैं, इसका युग आया है। मतलब इसके बाद, पत्थरों के बाद उसने औजार किस किसके बनाने स्टार्ट किए, लोहे के और बाकी जितनी भी धातु होते हैं उनके, इसलिए इसको नाम दिया गया धातु युग। कांस्य युग और लोह युग। कांस्य का मतलब होता है कांसा, ठीक है, इसके बारे में आगे पढ़ेंगे। और लोह युग का होता है लोहा, जहाँ पे लोहा यूज़ करने लग गए, ये सारे युग आए। इन युगों से प्रारंभ होती है एक ऐसी सभ्यता जिसने मानव के जीवन और उसके रहने सहने का ढंग, उसकी दैनिक जीवन की क्रियाएं को ही बदल डाला, ठीक है। पहले वो यूज़ करता था पत्थर के पत्थर के औजार, और उस, उसके बाद जो उसके ढंग थे वो बदलने लग गए, रहने का जीवन उसका बदलने लग गया। तो कितने सारे बदलाव आए, ये सारे इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं। कांस्य युगीन सभ्यताओं की मुख्य विशेषता थी मेसोपोटामिया, मिस्र, चीन और भारत लोह युगीन सभ्यताएँ। तो ये सारी सभ्यताएँ इस चैप्टर में आने वाली हैं, तो बिल्कुल आपको अच्छे से समझना है। यूनान, रोम, पर्शिया और भारत, ठीक है। तो ये पूरी आपको ये सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं। ये पूरा आपको इंट्रोडक्शन दिया गया है। इस पूरे इंट्रोडक्शन में यही बताया गया है कि आप इस चैप्टर में क्या पढ़ने वाले हो, कि कैसे लोहे का आविष्कार हुआ, कैसे धातु आई और उसके बाद लोह धातु या यो लोह युग का क्या बना, ठीक है। इसमें सिर्फ यही बताया गया है। अभी आप देखते होगे, देखो जो लोहा है ना, उसका आविष्कार बहुत पुराना है, लेकिन आज भी इसकी ज़रूरत हमारे जीवन में कितनी ज़्यादा है, राइट। तो आज भी लोहे के, लोहे का आविष्कार बहुत पहले हो चुका था, लेकिन आज के लोग भी उसे यूज़ करते हैं, चाहे वो अलग तरीके से करते हों, लेकिन करते ज़रूर हैं। हमारे आसपास और कितनी ही ऐसी चीज़ें हैं जो लोहे से बनी हुई हैं। यहाँ तक कि स्टील के बर्तनों का इस्तेमाल हमारे घरों में कितना अधिक है, ये जानकर भी आपको आश्चर्य होगा। स्टील, स्टील जो होता है वो लोहे का ही एक शुद्ध रूप होता है, हम कह सकते हैं, ठीक है, शुद्ध किया हुआ रूप होता है स्टील। तो उसका भी हमारे, हमारे घरों में बर्तन भी स्टील के ही होते हैं, आपने देखा होगा, है ना। तो वो सारे स्टील जो है हमारे जीवन में कितना ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ये आप देख सकते हैं। कांस्य और लोहे की सभ्यताओं के साथ साथ आप प्राचीन भारत के इतिहास के विषय में भी जान सकेंगे। तो हम इसमें जानने वाले हैं कि प्राचीन भारत कैसा था, आखिर उसका इतिहास कैसा था। इसके बाद आपके उद्देश्य आ जाएंगे कि इस चैप्टर को पढ़ने के बाद आपको क्या-क्या चीज़ें समझ में आने लग जाएंगी, जैसे कि मेसोपोटामिया, चीन, मिस्र और हड़प्पा की सभ्यताओं के बारे में आप जान सकोगे, उसके बारे में आप समझ सकोगे। और उसके बाद आपको यूनान, रोम, फारस की लोह युगीन सभ्यताओं के योगदान का उल्लेख आप कर सकोगे। ये सारे इसके उद्देश्य दिए हुए हैं। और अब हमारा आता है मूल पाठ, यानी हमारा मेन जो पाठ है, में पढ़ने लायक चीज़ है वो। सबसे पहला आपका टॉपिक है कांस्य युग, ठीक है। मैंने आपको बताया कांस्य युग का मतलब होता है कांसे का युग। अब कांसा क्या होता है? जहाँ पर इन्होंने तांबे का इस्तेमाल करना स्टार्ट कर दिया वो युग होता है। पहले इन्होंने सबसे पहले पत्थरों का इस्तेमाल करना स्टार्ट किया था, राइट। उसके बाद इन्होंने स्टार्ट किया तांबे का इस्तेमाल करना। तो वो युग जिसमें तांबे का इस्तेमाल स्टार्ट हो गया वो होता है कांस्य युग। कांसा होता है वो धातु, कांसी, कांसा एक ऐसी धातु है जिसको, जिसमें तांबा, तांबा यूज़ करके उसमें बहुत सारी, मतलब तांबे में, तांबे एक धा, तांबा एक धातु है, उसमें बहुत सारी धातु मिक्स करके जब जो चीज़ बनती है उसको बोलते हैं कांसा, ठीक है। अलग अलग धातु, जैसे तांबे में अगर लोहा मिला दे तो वो कांसा बन जाएगा, या तांबे में अगर स्टील मिला दे तो वो कांसा बन जाएगा, ठीक है। आई होप इतनी बात क्लियर है। कांस्य युग के बारे में पढ़ते हैं क्या दिया हुआ है। नव पाषाण युग यानी नया पाषाण यानी पत्थर। नया पाषाण काल के अंत में धातु का इस्तेमाल शुरू हुआ। अब इन्होंने क्या क्या पाषाण काल जब चला गया तो उसके बाद धातु का इस्तेमाल शुरू होने लग गया। तांबा पहली धातु थी जिसका इस्तेमाल मानव ने किया। अब यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है कि पहली धातु ऐसी कौन सी थी जिसका इस्तेमाल सबसे पहले इंसान ने करना स्टार्ट किया था, तो वो आंसर हो जाएगा आपका तांबा, ठीक है।
पत्थर और तांबा दोनों के इस्तेमाल पर आधारित संस्कृतियों को ताम्र पाषाण संस्कृति कहते हैं, जहाँ पर पत्थरों का इस्तेमाल भी है और तांबे का इस्तेमाल भी है। ऐसी संस्कृति मिली जुली संस्कृति को कहते हैं ताम्र पाषाण संस्कृति, ठीक है। कांसा जो तांबा और रांगा की मिश्र धातु है। अब यहाँ पे देखो मिक्स, मिश्र यानी मिक्स, ठीक है। कांसा वो धातु होती है जिसमें तांबा और रांगा दोनों मिलाए जाते हैं, ठीक है। की खोज भी इसी काल में हुई। कौन से काल में? कांस्य युग में तांबे की खोज, कांसे की युग खोज हुई थी, इसलिए इसे कांस्य युग भी कहते हैं। अब क्वेश्चन अगर ये बन जाता है कि कांस्य युग इसे क्यों कहते हैं, क्योंकि इसमें कांसे का, कांसे का जो था, आ, कह सकते हैं इसमें कांसे की खोज हुई थी, इसलिए इसे कांस्य युग कहा जाता है। इस काल में हथियारों और औजारों के निर्माण में तांबा और कांस्य ने एक हद तक पत्थर, लकड़ी और हड्डी की जगह ले ली थी। पहले मैंने आपको बताया पाषाण काल में पत्थर, हड्डी, लकड़ी इन सब का इस्तेमाल होता था, लेकिन अब कांस्य युग आया तो इसने कांस्य ने इसका जो था स्थान ले लिया था। लोगों ने धूप में सूखी और आग में पकी दोनों तरह की ईंटों को बनाना और निर्माण कार्य में इस्तेमाल करना सीख लिया था, ठीक है। तो लोगों ने अब क्या सीखा? ईंटों को बनाना सीखा। इसी काल में विभिन्न नदी घाटियों में पहली बार नगर आधारित सभ्यताओं का उदय हुआ। यहीं से जो सभ्यताएं थी वो स्टार्ट होनी शुरू हो गई। ये नगर व्यापार और वाणिज्य के केंद्र बन गए और एक कालक्रम में राज्यों तथा साम्राज्यों का उदय हुआ। प्राचीन काल में लोगों ने महान सभ्यताओं का निर्माण कर मानवता को महत्वपूर्ण योगदान दिया। ये प्राचीन सभ्यताएं मेसोपोटामिया, मिस्र, भारत व चीन में उभरी व विकसित हुई। कृषि, दस्तकारी और वाणिज्य धीरे धीरे फले फूले, नगर प्रशासन के भी केंद्र बने। अब इसमें कांस्य युग में यही, ये इस पूरे पैराग्राफ में यही बताया गया है कि यहाँ से स्टार्ट हो गया कि व्यापार स्टार्ट हो गया। सबसे पहले तो लोग बिजनेस करना स्टार्ट सीख गए थे इस युग से, वाणिज्य के केंद्र यहाँ पर बन गए थे। इसके अलावा राजा, महाराजा, ठीक है, ये सब स्टार्ट हो गया कि राज्य बनने लग गए, साम्राज्य बनने लग गए और उन सबने महान सभ्यताओं का निर्माण करना स्टार्ट कर दिया। यहाँ पे हम आगे पढ़ने वाले हैं मेसोपोटामिया, मिस्र और चीन की सभ्यताएं। ये तीनों सभ्यताएं पढ़ेंगे, कांस्य युग के ही पार्ट है। यहाँ शासक वर्ग थे जिन पर इन सभ्यताओं के प्रशासन की जिम्मेदारी थी। अब आप देखते हैं कि अभी हमारे देश में जो है पीएम होते हैं, उस टाइम पे कौन थे? शासक थे। शासक यानी कौन? राजा थे। राजा, राजा लोग हुआ करते थे जिन पर सभी प्रजा का कार्यभार था। तो इनकी सभ्यता की जिम्मेदारी किसके ऊपर थी? शासकों के ऊपर। उन्हें दूसरे अधिकारी मदद करते थे। हम देखते हैं कि नए युग के आगमन के साथ ही समाज में अनेक वर्ग उभर आए थे। अब हम इन्हीं सभी सभ्यताओं के बारे में कुछ विस्तार से चर्चा करेंगे। चलिए, सबसे पहले आपकी सभ्यता है कांस्य युग की ये सभ्यता है, इसे ध्यान रखिएगा। कांस्य युग, आई होप यहाँ तक आपका क्लियर है। कांस्य युग के बाद आपकी सभ्यता सबसे पहली आ जाती है मेसोपोटामिया सभ्यता। अब मेसोपोटामिया का सबसे पहले तो अर्थ जानते हैं। मेसोपोटामिया का अर्थ होता है नदियों के बीच की ज़मीन। जो ज़मीन, जैसे मानिए दो नदी हैं, ठीक है, उनके बीच की जो ज़मीन होगी ना, उसको बोलते हैं मेसोपोटामिया, ठीक है।
ये दजला और फरात नदियों के बीच स्थित थी और आधुनिक नाम इराक है। ठीक है, अभी इसको इराक नाम से जानते हैं, मेसोपोटामिया पहले जाना जाता था। ये जो थी दजला और फरात, इन दो नदियों के बीच में थी। ठीक है, इन नदियों में अक्सर बाढ़ आ जाया करती थी। इस प्रक्रिया में अनेक किनारों पर ढेर सारी मिट्टी और गाद जमा हो जाती थी। अब जब बाढ़ आती है तो आप देख, आपने शायद देखा हो, बाढ़ आती है तो मिट्टी और गाद जब जमा, गाद का मतलब होता है जो गीली मिट्टी होती है ना, काफ़ी ज़्यादा कीचड़ जमा हो जाता है, तो वही जमा हो जाया करती थी। ये किनारों के पास की ज़मीन को खूब उर्वर, उर्वर यानी उपजाऊ, उपजाऊ बना देती थी। इसने मेसोपोटामिया वासियों के सामने दो चुनौतियाँ पेश की। सबसे पहली चुनौती हम जनरल नॉलेज में ही पता लगा सकते हैं। सबसे पहले तो होगा बाढ़ को काबू कैसे करें, राइट, और उसके बाद खेती के लिए ज़मीन को सिंचाई कैसे करें। अब बाढ़ आ रही है तो पानी जो है वो कैसे जमा हो जाता होगा, तो उसकी सिंचाई कैसे करनी है खेती की, और इससे जो है उपज भी बढ़ी। बाढ़ आती तो उसके बाद ज़मीन अपने आप ही ऑटोमेटिकली उपजाऊ बनती, उपजाऊ अगर ज़मीन होगी तो फसल बहुत अच्छी हो जाएगी। ठीक है, ये इनकी एक प्लस पॉइंट भी था। कृषि उत्पादन में इजाफे से लोहार, कुम्हार और राजमिस्त्री, बुनकर, बढ़ई ऐसे अन्य दस्तकार सामने आए। वे अपनी बनाई चीज़ बेचते और बदले में अपनी रोज़ाना की ज़रूरतों की चीज़ लेते थे। ठीक है, तो अपनी चीज़ बेचते और दूसरे की चीज़ जो उनके रोज़ाना की ज़रूरत थी वो ले लेते थे। कौन-कौन लोग आए इसके बाद? लोहार आया, कुम्हार, राजमिस्त्री, बुनकर, बढ़ई, ये सब सामने आए। वे भारत जैसे सुदूर क्षेत्रों के साथ ज़मीनी और समुद्री दोनों तरह के नियमित व्यापार करते। परिवहन और संचार के लिए ठेलों, चौपाइयाँ, गाड़ियों, नौकाओं और पोतों का इस्तेमाल किया जाता था। अब यहाँ से स्टार्ट हो गया हमारे जितने भी परिवहन ट्रांसपोर्टेशन है बेसिकली वो स्टार्ट हो गया यहाँ से। जैसे कि ठेले स्टार्ट हो गए, ठीक है। अब अगर कोई चीज़ अपनी बेचता है, आज भी आप देखते होंगे अगर कोई अपनी चीज़ बेचता है तो वो ठेले पे ही तो बेचता है, है ना, गाड़ियों पे, नौका, नौका होती है नाव, ठीक है, नाव स्टार्ट हो गई यहाँ से। पोते स्टार्ट हो गए। पोतों का मतलब होता है, आपने याच देखी होगी, है ना, आ, मतलब कह सकते हैं हवाई जहाज़ नहीं, हवाई जहाज़ नहीं, सॉरी वो आ, पानी का जहाज़ जिसको बोलते हैं, उसका इस्तेमाल यहाँ से स्टार्ट हो गया था। उन्होंने लिखने की कला भी विकसित कर ली थी। अब यहाँ से जो है मेसोपोटामिया के लोगों ने लिखने की कला स्टार्ट कर ली थी। उस समय की लिपि संकेत चिन्हों या चित्रों का समूह थी। उनको लिखना तो स्टार्ट, लिखना आ गया था, लेकिन उनको लिखना बेसिकली जैसे हमें आज आ से अनार, आ से आम ये लिखना आता है, उसको ये सब नहीं लिखना आया था। उनको सिर्फ चित्रों से समझ में आ गया था कि हम ये चित्र बनाएंगे तो इसका मतलब ये है, ठीक है। तो यहाँ से चिन्हों या चित्रों से इन्होंने स्टार्ट किया था। बाद में फान जैसी लकीरें खींचते थे। ये लिपि कीलाक्षर कहलाती है। अब अगर क्वेश्चन बनता है मेसोपोटामिया की लिपि बताओ, तो आप बता सकते हैं ईजिली कीलाक्षर, ठीक है।
तो बेसिकली यही बताया गया है कि मेसोपोटामिया क्या क्या चीज़ें हो गई, मेसोपोटामिया का अर्थ क्या होता है, आ, उसके बाद उन्होंने क्या क्या चीज़ें कह सकते हैं इन्वेंट करी, ठीक है। उन्होंने खेती करना स्टार्ट कर दिया और उसके बाद उन्होंने नई नई ट्रांसपोर्टेशन की तकनीक उन्हें पता चल गई कि गाड़ी कैसे इन्वेंट करते हैं, ठेले वगैरह ये सब उन्होंने स्टार्ट कर दिया, व्यापार होने लग गए, ये सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं। और उन्होंने लिखने की कला भी जो है विकसित कर ली थी। उसके बाद यहाँ पर इनकी दी गई है मेसोपोटामिया की लिपि, देख लीजिए ये ये सारी लिपि है, ठीक है, कीलाक्षर लिपि। उसके बाद आपका नीचे ये पैराग्राफ है, इसको पढ़ते हैं। मेसोपोटामिया के प्रारंभिक शहर छोटे राज्यों के समान थे, उनका अपना प्रशासन वर्गों में पुरोहित, राजा और कुलीन शामिल था, ठीक है। मतलब यहाँ पर जो थे छोटे छोटे राज्य थे, बड़े बड़े राज्य नहीं थे, छोटे राज्य थे और उनका अपना प्रशासन वर्गों में पुरोहित हुआ करते थे, राजा हुआ करते थे, कुलीन शामिल थे। इनके अलावा सौदागर, आम लोग और गुलाम थे। मेसोपोटामिया के लोग ढेर सारे देवी देवताओं, आकाश का देवता, हवा का देवता, सूर्य देवता, चंद्रमा देवता, प्रजनन की देवी, प्रेम की देवी, युद्ध का देवता, इसी तरह के अनेक देवी देवताओं की पूजा करते थे। अब यहाँ से स्टार्ट हो गया पूजा पाठ, ठीक है। देवी देवताएं यहाँ पे अलग अलग देवी देवताओं को ये लोग मानने लग गए। हर शहर का एक संरक्षण देवता देवता होता है, तो संरक्षक होता है जो उनकी सुरक्षा करे, ठीक है, जो उनकी सिक्योरिटी करे। वो देवता हर एक अलग अलग शहर का अलग अलग होता था। मेसोपोटामिया में अनेक खूबसूरत मंदिरों का निर्माण किसानों और गुलामों जो ज़्यादातर युद्धबंदी होते थे से करवा गया करवाया गया। अब यहाँ पर जो मंदिर थे वो किन से बनवाए गए, जो किसान होते थे, गुलाम होते थे, उनसे मंदिरों का निर्माण यहाँ पर करवाया गया। जो युद्ध, जैसे कि अगर एक देश है, ठीक है, या एक शहर है, वो अगर दूसरे शहर को जीत लेता है, जैसे दूसरा शहर उससे हार गया, तो वहाँ के लोग उसके क्या बन जाते हैं, गुलाम बन जाते हैं ना। वो गुलाम उनको ये लोग क्या करते थे, बंदी बना के रखते थे। अब अगर बंदी बना लिया तो इनसे ये क्या काम करवाएंगे, अपने मंदिर बनवाने लग गए या फिर अपने कोई छोटे मोटे या बड़े बड़े काम करवाने लग गए। तो यही चीज़ इसमें बताई गई है। यहाँ पर आपकी मेसोपोटामिया सभ्यता हो जाती है कंप्लीट। नेक्स्ट आपकी मिस्र सभ्यता है। अब मिस्र का आपने नाम भी सुना होगा। मिस्र में बेसिकली मम्मी वगैरह आपने देखा भी होगा, मम्मी वगैरह होती हैं, ठीक है। और यहाँ पर कई सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो हम इस चैप्टर में, इस बेसिकली इस टॉपिक में पढ़ने वाले हैं। देख लेते हैं इस मिस्र सभ्यता में क्या था। मिस्र को अक्सर नील नदी का तोहफा कहते हैं। अब आपको ये पता होना चाहिए कि मिस्र सभ्यता कहाँ पे है, नील नदी में, ठीक है, नील नदी के किनारे, जो बिल्कुल सही भी है। हर साल नदी में बाढ़ आती है और उसके किनारे जनगमन जलमग्न हो जाते, वहाँ गाद की एक मोटी तह जमा हो जाती। ऊपर भी हमने दजला और फरात के बारे में पढ़ा था, मेसोपोटामिया के वहाँ दजला और फरात नदी है जहाँ पर बाढ़ आती थी, और यहाँ पर नील नदी है। मिस्र सभ्यता में नील नदी होती है, जहाँ पर बाढ़ आती तो वहाँ पर वहाँ भी एक गाद की एक मोटी तह जमा हो जाती जो ज़मीन को बेहद उपजाऊ बना देती। अब वहाँ देखा कि वहाँ भी गाद जमा हो जाती है, अब मिट्टी जमा हो जाती तो वो भी उपजाऊ बनाती, यहाँ पर भी मिट्टी जमा होती वो भी उपजाऊ बनाती है। इस तरह इस तरह वहाँ बारिश न ही होने के बराबर जो बावजूद किसान जो है वो अच्छी फसल उपजाते थे, ठीक है। ज़मीन अगर उपजाऊ हो गई तो वहाँ कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर बारिश आए भी या नहीं भी आए। ज़मीन उपजाऊ है इट मीन्स कि जो फसल होगी वो अच्छी ही होगी, ठीक है। ये इसमें बताया गया है। प्राचीन मिस्रवादियों ने बढ़िया सिंचाई प्रणाली भी विकसित कर ली थी। यहाँ से उन्होंने सिंचाई प्रणाली जो थी, मतलब खेतों में पानी देना, जैसे हमने कोई फसल उगा दी है उसमें पानी देने की जो तकनीक थी वो इन्होंने जो थी विकसित कर ली थी। ईसा पूर्व तीन हज़ार एक सौ तक मिस्र एक राजा के अधीन आ गया था। अब जैसे मैंने ऊपर भी बताया वहाँ पे भी राजा महाराजा होते थे, यहाँ पे होता था साम्राज्य पूरा, यहाँ पर एक राजा होता था, ठीक है। इसके अधीन पूरा जो मिस्र सभ्यता थी वो आ गई थी। मिस्रवासी अपने राजा को भगवान मानते थे, मिस्री राजाओं को फराओ कहते थे, ठीक है। क्वेश्चन बन जाता है फराओ किसे कहते हैं, तो जो भी राजा जो मिस्र में होता था उसको फराओ कहते हैं, ठीक है। वे देश पर राज करते और साम्राज्य की स्थापना के लिए जंग लड़ते थे, ठीक है। तो हर एक देश के अपना देश बनाना चाहता है वो भी, तो वो क्या करेगा, अपने देश को बचाने के लिए जंग लड़ेगा, ठीक है, दूसरे देश से उसकी रक्षा करेगा। फराओ की सेवा में मंत्री और अधिकारी थे। वे ज़मीन का प्रशासन चलाते और राजा के आदेश के अनुसार कर वसूलते थे, यानी टैक्स वसूलते थे ये लोग, मंत्री और अधिकारी। समाज में पुरोहितों का भी एक ऊंचा और सम्मानजनक स्थान था। हर कस्बे या शहर में मंदिर एक खास देवता को समर्पित होते थे। यहाँ भी मंदिर होते थे लेकिन एक खास देवता को समर्पित होते थे। छोटे-छोटे मंदिर होते थे और वो सिर्फ एक खास देवता। वहाँ पर ऊपर हमने पढ़ा कि हर शहर का अलग-अलग देवता होते थे, ठीक है, और वहाँ पर एक संरक्षक देवता भी होता था मेसोपोटामिया में, लेकिन यहाँ पर हर एक कस्बे का या शहर में एक खास देवता को ही समर्पित होते थे लोग। प्राचीन मिस्री लिपि को चित्राक्षर या चित्रलिपि कहते हैं, ठीक है। तो इस लिपि को क्या कहते हैं, चित्रलिपि। मेसोपोटामिया की लिपि को कहते हैं कीलाक्षर लिपि, ठीक है। व्यापारी और सौदागर समुद्री तथा ज़मीन दोनों तरह के व्यापार करते थे। मिस्र में संगतराश, बढ़ई, लोहार, चित्रकार, कुम्हार जैसे कुशल मजदूर थे। प्राचीन मिस्रवासियों को गणित की, खासकर रेखा गणित की जानकारी थी। यहाँ पर लोगों ने रेखा गणित की जानकारी, गणित की जानकारी बेसिकली हासिल कर दी थी। ऊपर उन्होंने क्या किया, मेसोपोटामिया में उन्होंने लिखने की जो कला थी उसको विकसित किया था। उन्हें माप तोल की भी खासी जानकारी थी। वो माप तोल भी करना जान गए कि अगर हमें, हम कोई चीज़ खरीद रहे हैं तो हम उसको वेट कैसे करेंगे, वो सारी चीज़ उनको समझ में आ गई थी। आई होप आपको, अगर आपसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाए मिस्र सभ्यता और मेसोपोटामिया सभ्यता उसमें डिफरेंस बताओ, तो आप लोग इसी तरीके से जैसे मैं समझा रही हूँ आपको भी ऐसे ही डिफरेंस उनमें बताना है। उसके बाद आपको प्राचीन मिस्र, ये सारे इनके जो है लिखने की कला है, ठीक है, कैसे ए टू लेकर ए से जेड तक कैसे लिखते थे, इसको बोलते हैं हिरोग्लिफिक्स लिपि, ठीक है।
उसके बाद ये आ गया यहाँ पर फराओ ने प्राचीन विश्व के महान स्मारक पिरामिड बनवाए। अब आपने जो है टीवी में भी देखते होगे, अगर आप लोग ओगी एंड द कॉकरोचेस देखते हो तो वहाँ पर भी आता है पिरामिड वगैरह। मिस्र की लिपि बहुत ज़्यादा बार आती है, बहुत सारे बड़े बड़े रेगिस्तान होते हैं या रेत के टीले होते हैं, वहाँ पर वो लोग पिरामिड बनवा देते हैं। पिरामिड होता है एक तरह से हम ट्रायंगल सा बनवा देना। उस पिरामिड में क्या होता था, मिस्रवासी मौत के बाद ज़िंदगी पर यकीन करते थे और इसलिए उन्होंने शवों को संरक्षित रखा। तो जो डेड बॉडी होती थी उनको वो सुरक्षित रखना चाहते थे। इन संरक्षित शवों को मम्मी कहा जाता है, ठीक है। तो जब आपने देखा होगा मम्मी के ऊपर वाइट कलर की वो पट्टी सी लपेट देते हैं ना, तो उसी को शवों को, शव होते थे, डेड बॉडी होती थी, उसके ऊपर वाइट कलर की पट्टी लपेट के इस पिरामिड में रख देते थे, उसको मम्मी कहते थे। पिरामिड को मृत राजाओं के मम्मी किए गए शवों को रखने के लिए मकबरों के रूप में बनाया गया। जैसे मकबरे होते थे हमारे देश में, मुगल काल जब था तो मकबरे बनाए जाते थे, तो वैसे ही वहाँ पर पिरामिड बनाए जाते थे मकबरे के रूप में। तो यहाँ पर आपका हो जाता है ये कंप्लीट, ठीक है, मिस्र की सभ्यता। नेक्स्ट आपकी है आ, कौन सी, चीनी सभ्यता। चीनी सभ्यता पढ़ते हैं अब। चीनी सभ्यता यानी चीन की सभ्यता, नाम से ही पता चल रहा है। चीनी सभ्यता उत्तरी चीन में हवांग हो नदी घाटी फली फूली। अब आप देखिए जितनी भी सभ्यता है वो सारी नदी के किनारे हैं। सबसे पहले थी मेसोपोटामिया सभ्यता, वो कहाँ पर थी? दजला और फरात नदी के वहाँ। उसके बाद मिस्र सभ्यता कौन सी उसके पास थी? वो थी नील नदी के पास, ठीक है। और उसके बाद मेसोपोटामिया में क्या होता था, अगर दो नदी के बीच में सभ्यता है तो उसको बोलते हैं मेसोपोटामिया सभ्यता। मिस्र सभ्यता जो नील नदी के किनारे थी, और चीनी सभ्यता उत्तरी चीन में हवांग हो नदी के घाटी घाटी के किनारे थी, ठीक है। तो यहाँ पर ये डिफरेंसेस है, पर ये थी सारी नदी के किनारे ही, ठीक है। ऐतिहासिक साक्ष्यों के मुताबिक चीन शुरुआती शासक सांग शासन में एक लेखन शैली ईजाद की। इसके काल के दस्तकार विशेषतः कांस्य शिल्पी अपने काम में माहिर थे। शांग शासकों के मातहत अनेक अधिकारी होते थे जो राजाओं को राजपाट में मदद करते थे। किसान अभिजात वर्ग के खाद्य पदार्थों की आपूर्ति करते। चाऊ ने शांग वंश की सत्ता खत्म कर दी, ठीक है। तो किसने सत्ता खत्म करी थी? चाऊ ने शांग वंश की। उन्होंने पश्चिम की तरफ से हमला किया था और उनके शक्तिशाली कुलीन को समर्थन प्राप्त था, लेकिन कोई भी चाऊ राजा इतना शक्तिशाली नहीं हुआ जो पूरे राज्य को काबू, अपने काबू में रख सके। अगले 500 साल तक कुलीन सत्ता के लिए आपस में लड़ते रहे। दूसरे कुलीनों और साथ ही उत्तर से हमला करने वाले खूंखार खानाबदोश कबीलों से अपनी रक्षा करने के लिए उन्होंने मजबूत किले और चारों तरफ से दीवारों से घिरे नगर बनवाए, ठीक है। तो आपने नाम भी सुना होगा the great wall of China, सबसे लंबी दीवार चाइना की ग्रेट वॉल ऑफ चाइना, और वो कहाँ पर है? चीन में है। तो इन्होंने, आप समझ सकते हैं कि उन्होंने वो वॉल्स क्यों बनवाई होंगी, वो दीवारें क्यों बनवाई होंगी, अपनी रक्षा करने के लिए, कि इसीलिए उन्होंने बड़ी बड़ी मजबूत दीवारें बनाई और बहुत बड़े बड़े मजबूत किले बनवाए थे ताकि वो अपनी रक्षा कर सके। चाओ वंश बेसिकली, ठीक है। चाओ शासन के परिवर्ती काल में लोहे का इस्तेमाल होने लगा, जिसमें कांस्य युग का समापन हो गया था। अब यहाँ पर कांस्य युग खत्म हो गया और लोहे का इस्तेमाल यहाँ से स्टार्ट होने लग गया था। ईसा पूर्व 221 में चीन राजा चीन के शासक बने। चीन राजा, ठीक है, ये ऐसे लिखा हुआ है और चीन ऐसे लिखते हैं, ये बेसिकली इसके शासक बने थे। आ, उन्होंने कुलीनों की ताकत कुचल डाली। चीन राजाओं ने साम्राज्य को अनेक प्रांतों में बांट दिया और हर एक के लिए एक शासक नियुक्त किया। उन्होंने पूरे साम्राज्य में समान भाषा, समान कानून और समान माप तोल अपनाने का आदेश दिया। उन्होंने चीन की मशहूर दीवार भी बनाई। देखिए मैंने बोला था ना दीवार बनवाई थी उन्होंने, तो इन्होंने ही वो मशहूर दीवार बनवाई थी, ठीक है। इन्होंने क्या किया, सभी को समान भाषा दे दी, सभी को समान कानून दे दिया और सभी को समान मापतोल अपनाने का आदेश उन्होंने दे दिया था। चीन वंश के बाद हान वंश आया। सबसे पहले चाओ वंश, ठीक है, उसके बाद चिन वंश और उसके बाद आया हान वंश। उसने 220 ईस्वी साल तक चीन पर राज किया। इस दौरान मध्य एशिया और फारस से गुजरने वाले प्रसिद्ध रेशम मार्ग की ओर से पश्चिम से चीनी सौदागरों को नियमित संबंध बना रहा। अब यहाँ पर क्या हुआ कि जब हान वंश आया तो इन्होंने कितने साल तक वास किया, मतलब कितने साल तक राज किया, 220 ईस्वी साल तक। इस दौरान मध्य एशिया और फारस से गुजरने वाले जितने भी प्रसिद्ध रेशम मार्ग थे वो सारे इन्होंने नियमित संबंध बनाकर रखा कि भाई तुम हमको ये चीज़ दो और मैं हम हम तुमको ये चीज़ देंगे, ठीक है। इस तरीके से इन्होंने ये सारी चीज़ें रखी। चीन के लोग अनेक देवी देवताओं की पूजा करते थे। पूर्वजों और प्रकृति आत्माओं की पूजा आम थी। कन्फ्यूजन नामक एक कन्फ्यूशस कन्फ्यूशस नामक एक प्रसिद्ध चीनी धार्मिक उपदेश ने सही व्यवहार प्रणाली का प्रचार प्रसार किया। इसने चीनी समाज और सरकार को बेहद प्रभावित किया। उन्होंने अच्छे नैतिक सम्मान, परिवार से वफादारी और कानून तथा राज्य की आज्ञाओं से आ, के तो पालन थे उस पर जोर देना स्टार्ट कर दिया। अब यहाँ पर क्या हुआ, लोग अलग अलग देवी देवताओं की पूजा यहाँ से स्टार्ट हो गई और जितने भी पूर्वज और प्रकृति आत्माएँ थी उनकी पूजा ये लोग किया करते थे। मतलब जितने भी इनके पूर्वज थे और जितने भी इनकी प्रकृति आत्माएँ थी उनकी ये पूजा करते थे। कन्फ्यूशियस नामक एक प्रसिद्ध चीन में धार्मिक उपदेशक है जिसमें इनको बताया जैसे जैसे हमारे जो होता है हमारा हिंदू धर्म उसमें होती है गीता, ठीक है, भागवत गीता है, वो हमें क्या बताती है, हमें जीवन जीने का उपदेश बताती है। वैसे ही इनके लिए थी कन्फ्यूशस। कन्फ्यूशस एक चीनी धार्मिक उपदेशक है जिसमें इन्हें सही व्यवहार, कैसे सही बिहेवियर करना चाहिए, वो सारी चीज़ें इन्हें बताई जाती हैं। अगर आपका क्वेश्चन आए कन्फ्यूशस किसे कहते हैं तो आप इस तरीके से लिखेंगे कि वो एक चीनी धार्मिक उपदेशक है जिसमें चीनियों को सही व्यवहार प्रणाली का प्रसार प्रसार उन वहाँ से पता चलता है कि वो लोग कैसे अच्छे नैतिक सम्मान से रहें, परिवार से वफादारी करें, कानून और राज्यों की आज्ञाओं का पालन करें। उसके बाद आपका यहाँ पर हो जाता है चीनी सभ्यता कंप्लीट। तो यहाँ पर हमने तीन सभ्यता पढ़ी, सबसे पहले मेसोपोटामिया, उसके बाद आपकी मिस्र सभ्यता, ठीक है, और उसके बाद आपकी चीनी सभ्यता। आई होप यहाँ पर आपको क्लियर हो गया हो। और ये तीनों किसकी पार्ट थी? ये थी कांस्य युग के पार्ट, ठीक है। उसके बाद आपका क्रियाकलाप है और ये पाठगत प्रश्न आ जाते हैं। अब इन प्रश्नों के उत्तर मैं आप लोगों से चाहूँगी कि आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि इन प्रश्नों के उत्तर क्या हैं। सबसे पहला प्रश्न तो यही है, मानव विकास की नवीनतम अवस्था कौन सी है? सबसे नवीनतम अवस्था कौन सी है मानव विकास की? उसके बाद सेकंड क्वेश्चन, मनुष्य ने सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया? हमने ऊपर पढ़ा, ठीक है। तांबा और पत्थर दोनों के प्रयोग पर आधारित संस्कृति का नाम बताओ। अभी हमने ऊपर देखा था कि तांबा और पत्थर जहाँ दोनों का प्रयोग होता है उसको क्या बोलते हैं। उन नदियों के नाम बताइए जिनके बीच में मेसोपोटामिया की सभ्यता विकसित थी। तो ये आपको पता होना चाहिए और मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा, इनके आंसर्स मैं आप लोगों से ज़रूर चाहूँगी, ठीक है। उसके बाद आपका भारत हड़प्पा सभ्यता, वो सारी सभ्यता थी हमारे भारत से अलग। अब ये आती हैं भारत में कौन सी सभ्यता थी? भारत में थी हड़प्पा सभ्यता। इससे रिलेटेड क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं तो इसको ध्यान से आप समझिएगा। भारत में कांस्य युगीन सभ्यता सिंधु घाटी और इसके अगल बगल के क्षेत्रों में विकसित हुई। इसे स, इसे इसके सर्वाधिक महत्वपूर्ण शहरों में से एक शहर हड़प्पा के नाम से हड़प्पा सभ्यता कहते हैं। हड़प्पा सभ्यता से रिलेटेड एक क्वेश्चन तो दो मार्क्स में बनता ही बनता है कि हड़प्पा सभ्यता का नाम हड़प्पा सभ्यता ही क्यों है? क्यों है? क्योंकि ये जो शहर है हड़प्पा के किनारे ये सभ्यता सबसे पहले स्टार्ट हुई थी, हड़प्पा शहर के किनारे, तो इसीलिए इसका नाम हड़प्पा सभ्यता रख दिया गया। और ये कहाँ पे है? सिंधु घाटी नदी के किनारे, ठीक है। जितनी भी सभ्यता होती है मैंने ऊपर भी बताया वो सारी नदियों के किनारे ही होती हैं। उसके बाद आगे देख लेते हैं, इसे विस्तृत सिंधु घाटी सभ्यता भी कहा जाता है। तो इसका दूसरा नाम क्या हो जाएगा? सिंधु घाटी सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता का दूसरा नाम सिंधु घाटी सभ्यता। इस सभ्यता के नगर 1920 के दशक में तब प्रकाश में आए जब पुरातत्ववादियों ने वहाँ खुदाई की। जब खुदाई की वहाँ पर तो हमें पता चला कि एक हड़प्पा सभ्यता नाम की भी कोई चीज़ थी। अब तक हड़प्पा संस्कृति के सैकड़ों स्थलों का पता लग चुका है। आ, साथ ही इनके तीन चरण, आरंभिक दशा, परिपक्व अवस्था और पतन काल की भी पहचान कर ली गई है। आरंभिक दशा मतलब जब ये स्टार्ट हुई, परिपक्व अवस्था यानी जब भी बीच में चल रही थी, और उसके बाद पतन काल जब ये ख़त्म होने को आई तो वो सारी तीन इन चरण इनके पता चल चुके हैं। के दौरान ही यहाँ शहरी सभ्यता फल फूल रही थी। यहाँ इन्होंने शहरी, ये थे गाँव की सभ्यता, ठीक है। फिर उन्होंने शहरी सभ्यता भी अपनाने की कोशिश की। इनमें सबसे महत्वपूर्ण हड़प्पा, पंजाब, मोहनजोदड़ो, लोथल, कालीबंगा, रोपड़, बनावली, राखीगढ़ी हरियाणा और धोली धोलावीरा गुजरात है। तो ये सारी सभ्यताएं कहाँ कहाँ थी, ये इनके स्थान के नाम दे दिए गए हैं, देख लीजिए यहाँ से लेकर और यहाँ तक पूरा, ठीक है।
इसको आप अच्छे से देखिएगा और इनको प्लीज़ इनको अच्छे से आप याद करिएगा। सबसे पहले तो हड़प्पा जो कि पंजाब में है, मोहनजोदड़ो सिंध में है, लोथल गुजरात में है, कल कालीबंगा राजस्थान में, रोपड़ पंजाब में अगेन, बनावली राखीगढ़ी हरियाणा में, धोलावीरा गुजरात में है, ठीक है। तो ये आपको समझना है कहाँ कहाँ पे ये सभ्यता है। हड़प्पा संस्कृति की बस्तियाँ उत्तर में मांडा यानी जम्मू, दक्षिण में दामाबादा नर्मदा मुहाना, पश्चिम में सुतका गैंदोर, मकरान तट बलूचिस्तान और पूर्व में आलमगीरपुर मेरठ के निकट उत्तर प्रदेश तक फैली थी। तो अब यहाँ पे पूछा गया है कि यहाँ पर हमको बताया गया है हड़प्पा संस्कृति की बस्तियाँ कहाँ कहाँ तक थी, तो ये सारे स्थान दे दिए गए हैं। दूर जारी अफगानिस्तान में एक हड़प्पाई बस्ती की स्थापना शोरतुघई में की गई थी, ठीक है। तो अफगानिस्तान में किस बस्ती की स्थापना हुई थी, यहाँ से क्वेश्चन बनता है शोरतुघई। उसके बाद हमारा हड़प्पा सभ्यता का जो है ये पॉइंट्स के रूप में दिया गया है। सबसे पहले नगर योजना, यहाँ की नगर योजना काफ़ी अच्छी थी, तो इस चीज़ के बारे में हम पढ़ेंगे। अगर आपसे क्वेश्चन कर लिया जाए हड़प्पा सभ्यता की विशेषताएं बताऊं, तो वो क्वेश्चन के आंसर आपको यहाँ से मिलेंगे। देखते हैं सबसे पहले नगर योजना, यानी नगर यानी होता है कोई भी शहर या कोई भी जगह, उसकी योजना बनाना, प्लानिंग करना, तो वो चीज़ यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। वे लोग सुनियोजित नगरों में रहते थे, यानी बहुत ज़्यादा अच्छे नगरों में रहते थे। सुनियोजित यानी जो अच्छी तरह से प्लान्ड हो, ठीक है। अभी आप देखते हो कि एक गली के बाद दूसरी गली, उसके बाद तीसरी गली स्टार्ट होती है, तो इसी तरीके से यहाँ पर भी थी। हड़प्पाई शहरों की एक महत्वपूर्ण विशेषता थी मजबूत नगर दुर्ग की उपस्थिति। नगर दुर्ग होता है जहाँ से आपका जो शहर है वो स्टार्ट हो रहा है, तो एक दुर्ग बना दिया जाता है। दुर्ग का मतलब होता है एक वॉल बना देना, ठीक है, या फिर एक दरवाज़ा बना देना जहाँ से अंदर एंट्री ली जाती है किसी भी शहर में। दुर्ग में सार्वजनिक इमारत होती थी। दुर्ग के नीचे नगर का दूसरा हिस्सा था। यहाँ आम लोगों के मकान थे। नगरों में चौड़ी सड़कें थी जो समकोण एक दूसरे को काटती थी। मकान ईंट के बने थे, ठीक है। यहाँ पे जो मकान थे वो ईंट के बने थे। ज़्यादातर मकान दो मंजिला थे। हर एक घर में कुएं, स्नान गृह, नाली और परनाली थी। तो ये पूरी विशेषता है कि यहाँ पर नगर योजना किस प्रकार की थी। मकान दो मंजिला थे, हर एक के घर में कुएं, स्नान घर, नाली और ये सारी चीज़ें थी। मकान यहाँ के ईंट के बने थे, नगरों में चौड़ी सड़कें थी और जो सड़कें थी वो एक दूसरे को काटती थी, ठीक है। साफ सफाई का स्तर बहुत उन्नत था, साफ सफाई बहुत अच्छे से थी। खंडजे बिछी सड़कें और सड़कों पर प्रकाश व्यवस्था अनजानी नहीं थी। यहाँ पर इसका मतलब ये है कि सड़कों पर जो प्रकाश व्यवस्था यानी लाइट की जो व्यवस्था थी वो काफ़ी अच्छी थी। मोहनजोदड़ो के निचले शहर में निवास गृहों के अलावा दुर्ग वाले क्षेत्र में अनेक खंभों वाले विशाल हाल भी मिले हैं। यहाँ सबसे प्रमुख विशेषता थी विशाल विशाल स्नान गृह। अब ये इससे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, सबसे प्रमुख विशेषता क्या थी उस नगर की? विशाल स्नान गृह हुआ करते। स्नान गृह यानी नहाने के लिए एक घर बनाए जाते थे, नहाने के लिए छोटी सी एक बड़ी सी जगह बना दी, सॉरी। एक सौ फुट लंबा और 108 फुट चौड़ा जो था यहाँ पर स्नान गृह था। उसमें स्नान के लिए इस्तेमाल होने वाला जलाशय 39 फुट लंबा यानी उनचालीस फुट लंबा, 23 फुट चौड़ा और 8 फुट गहरा था। हड़प्पा का विशाल अनाज भंडार एक अन्य महत्वपूर्ण इमारत है। यहाँ किसानों द्वारा उत्पादित अतिरेक का भंडारण होता था। यहाँ पर सबसे पहले तो यही बताया गया है कि यहाँ पर जो नगर थे वो काफ़ी ज़्यादा सुनियोजित थे, बहुत अच्छी अच्छी सड़कें थी, यहाँ पर लंबी चौड़ी सड़कें थी, दूसरे को एक दूसरे को काटती थी, मकान ईंट के बने थे और दो मंजिला मकान थे, हर एक के घर में कुएँ थे, स्नान गृह थे। और यहाँ पर सबसे विशाल स्नान गृह जो था 180 फुट लंबा और 108 फुट चौड़ा था। और इसके बाद में बताया गया कि उसका जो जलाशय था यानी उसके अंदर जो पानी था वो कितना गहरा था, कितना लंबा था और कितना चौड़ा था, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर एक अनाज भंडार भी था जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण इमारत है। यहाँ पर जो किसान हुआ करते थे वो अपना अनाज का भंडारण यानी स्टोर करके रखते थे अपने सामान को। उसके बाद हड़प्पा सभ्यता के समाज और अर्थव्यवस्था के बारे में यहाँ पर टॉपिक सेकेंड आ जाता है। यहाँ पर ऊपर हमने पढ़ा कि नगर योजना कैसी थी, अब पढ़ते हैं यहाँ का समाज कैसा था, यहाँ के लोग कैसे थे और यहाँ की अर्थव्यवस्था कैसी थी, ठीक है। हड़प्पा वासी कृषि, पशुपालन, दस्तकारी, व्यापार और वाणिज्य में माहिर थे। यहाँ के लोग जो थे व्यापार करना, बिजनेस करना सीख गए थे, कृषि करना सीख गए थे, खेती बाड़ी करना सीख गए थे, पशुपालन करना सीख गए थे। यहाँ की मुख्य फसलें थी गेहूँ, जौ, राई, तिल और मटर। लोथल और रंगपुर में धान मिले हैं। तो यहाँ से क्वेश्चन बनता है धान कहाँ से मिले हैं। इसके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स है मैं ऑलरेडी करवा चुकी हूँ, आप ये वीडियो देखने के बाद वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो उसमें मैंने क्वेश्चन करवाया है कि महत्वपूर्ण धान कहाँ से मिले थे समाज और व्यवस्था के उसमें, हड़प्पा के उसमें, ठीक है। लोथल और रंगपुर इसका आंसर है। कालीबंगन में हल की लीक के निशान मिले हैं, उनसे पता चलता है कि वे हल का इस्तेमाल करते थे। तो यहाँ पर हमें पता चल जाता है कि वो लोग कृषि में ऑब्वियसली अच्छे थे, तो इस वजह से वो लोग हल का इस्तेमाल करना भी सीख गए थे। फसल काटने के लिए हसुआ का इस्तेमाल होता था, सिंचाई के कई तरीकों का इस्तेमाल होता था, लोगों को कपास और रुई की जानकारी थी, ठीक है। तो यहाँ पर सिंचाई के वो लोग तरीके अपना लिए थे, उन्होंने पता चल गया था उन्होंने इस इस तरीके से सिंचाई की जा सकती है, मतलब खेतों में पानी किस तरीके से दें। और इसके अलावा उन्होंने कपास और रुई की जानकारी भी प्राप्त कर ली थी। गाय, बकरी, भेड़, सांड, कुत्ते, बिल्ली, ऊँट और गधे जैसे जानवरों को उन्होंने पालतू बना लिया था, ठीक है। तो मैंने आपको पाषाण काल में बताया कि उन्होंने क्या करना सीखा। सबसे पहले पहले लोग क्या करते थे, आ, उनको कुछ नहीं पता था तो वो सिर्फ जानवरों को मार के खाते थे। फिर कृषि करना उन्होंने सीखा। कृषि के बाद उन्होंने क्या सीखा कि कैसे पशुपालन किया जाता है, कैसे पशुओं को पाल पालते हैं लोग और उससे कैसे फ़ायदा उठाते हैं। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर भी बताई गई हैं। लोग अनाज, मछली, मांस, दूध, अंडे और फल खाते थे। तो ये सारी चीज़ जो आजकल के टाइम पे बेसिकली खाई जाती है वो सारी चीज़ ये लोग खाते थे। ज़्यादातर तांबा और कांसे के बने औजार और हथियार इस्तेमाल किए जाते थे। यहाँ पर अभी तक कांस्य और तांबे का इस्तेमाल होता था। जेवरात सोना, चांदी, कीमती पत्थरों, शंख और हाथी के दांत के बने होते थे। यहाँ पर ये लोग जेवरात भी पहनते थे। दस्तकारों में कुम्हार, बुनकर, राजमिस्त्री, बढ़ई, लोहार, सुनार, शिल्पकार, संग तराज, ईंट बनाने वाले और ठठरे शामिल थे।
ठीक है, ठटरे यानी जो आपने ठ से ठटेरा पढ़ा होगा बचपन में, तो वही ठटेरे भी यहाँ पर शामिल थे। ये सारी चीज़ें यहाँ पर आ चुकी थी, ये सारे दस्तकार आ चुके थे। वाणिज्य और व्यापार में भी बहुत अधिक महत्वपूर्ण आर्थिक गतिविधियों में शामिल थे। स्थानीय व्यापार के साथ व्यापार भी चलता था। ठीक है, तो ये लोग व्यापार करना, बिजनेस करना सीख चुके थे, अच्छी तरह सीख चुके थे। उनके साक्ष्य इंगित करते हैं मेसोपोटामिया के साथ हड़प्पा वासियों के संबंध थे। ठीक है, तो मेसोपोटामिया के साथ हड़प्पा वासियों के संबंध किस प्रकार थे, ये क्वेश्चन बन जाता है। तो इस क्वेश्चन का आप आंसर लिखेंगे कि वो लोग जो स्थानीय व्यापार करते थे वो मेसोपोटामिया के लोगों के साथ भी किया करते थे। तो व्यापार के उससे हमें पता चलता है कि उनके संबंध उनके साथ थे। वे सोना, रांगा, तांबा जैसी धातुओं का और अनेक प्रकार के रत्नों का आयात करने करते थे तथा निर्यात में कृषि उत्पाद, सूती सामान, बर्तन, जेवरात, हाथी के दांत की बनी चीज़ें और दस्तकारी सामान शामिल थे। ठीक है, तो इसे में यही बताया गया है कि हड़प्पा के वासी किस तरीके से क्या-क्या चीज़ें करते हैं और वहाँ पर क्या-क्या चीज़ें उन्होंने नई-नई सीखी और किन चीज़ों में वो लोग माहिर थे। तो आप इस चीज़ को अच्छे तरह के समझ समझिएगा और पढ़ लीजिएगा। उसके बाद इनकी धर्म और संस्कृति, ऊपर हमने नगर योजना, समाज और अर्थव्यवस्था पढ़ ली। अब उनकी धर्म क्या था और संस्कृति क्या थी यहाँ की, ये पढ़ते हैं। मातृदेवियाँ हड़प्पा वासियों के बीच बहुत लोकप्रिय प्रतीत होती है। मातृदेवी की एक मूर्ति है और वो मातृ एक देवी भी है। मातृदेवी यानी माता, ठीक है। मातृदेवी की मिट्टी की बनी मूर्तियां मिली हैं। मोहनजोदड़ो में एक पुरुष देवता भी मिला है जिसे शिव या पशुपति का आदि रूप कहा गया है। उसे एक मुहर पर पशुओं से घिरे योग की मुद्रा में बैठा दिखाया गया है। लिंग पूजा, वृक्ष और जड़ात्म वाद भी प्रचलन में थे। विभिन्न स्थलों पर मिले ताबील और जंतर आत्माओं पर तथा उन पर उनके विश्वास की ओर इशारा करते हैं। यहाँ से हमें पता चल गया कि वो धर्म किस तरीके का अपनाते थे, मतलब मातृ देवी को वो मानते थे। और इसके अलावा मातृ देवी की मिट्टी की बनी मूर्तियाँ भी यहाँ से मिली हैं और इसके साथ साथ एक पुरुष देवता की भी मूर्ति मिली है जिसको ये लोग शिव या पशुपति का रूप मानते हैं। और यहाँ पर सारी चीज़ यहाँ पर बता दी गई हैं। हड़प्पा वासियों ने उच्च स्तरीय तकनीकी की चीज़ें हासिल की थी। उन्हें नगर अभियांत्रिकी, चिकित्सा मापतोल और स्वच्छता की जानकारी थी। वे ये भी जानते थे, वे एक लिपि का प्रयोग करते थे जिसे अभी तक समझा नहीं गया है। ठीक है, तो ऊपर हमें लिपियाँ पता चल गई, लेकिन इनकी लिपि को लिपि को कोई नहीं जानता। तो यहाँ से हमें धर्म और संस्कृति के बारे में पता चल गया। अब जानते हैं इसका पतन क्यों हुआ, ठीक है, मतलब ये ख़त्म कैसे हुई और क्यों हुई, ये जानते हैं। ये कहना कठिन है कि ठीक ठीक किन कारणों से इस सभ्यता का पतन हो गया। एक इतिहासकार मानते हैं कि आर्यों के आक्रमण ने हड़प्पा सभ्यता को ख़त्म कर डाला। मतलब अभी तक ये कोई मिला नहीं है, कोई प्रमाण नहीं मिला, कोई प्रूफ नहीं मिला कि ये सभ्यता क्यों बंद हुई थी या क्यों ख़त्म हुई थी। लेकिन एक इतिहासकार, एक हिस्ट्री जो पढ़ते हैं उनको इतिहासकार बोलते हैं, उनका मानना है कि आर्य जब आए यहाँ पर, उन्होंने आक्रमण किया तो हड़प्पा सभ्यता का उन्होंने नाश कर डाला। लेकिन संदेहस्पद प्रतीत होता है कि क्योंकि आर्यों के भारत आने से सदियों पहले इस सभ्यता का पतन हो गया। प्राकृतिक आपदाएं सभ्यता के पतन का सबसे महत्वपूर्ण कारण जान पड़ती हैं। आपसे इससे रिलेटेड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि पतन, हड़प्पा सभ्यता का पतन क्यों हुआ था। तो यहाँ पर आप आंसर लिख सकते हैं कि इसका अभी तक ठीक ठीक प्रमाण नहीं मिला है, लेकिन माना जाता है कि आर्यों के आने के बाद जब उन्होंने आक्रमण किया तो इसका नाश हो गया। और इसके साथ साथ अभी भी पर इसके ऊपर भी संदेह जताया जाता है, क्योंकि माना जाता है कि आर्यों के आने से पहले ही इस सभ्यता को जो है ख़त्म हुए काफ़ी साल हो चुके थे। इसको ये कह सकते हैं प्रा-, प्राकृतिक आपदा यानी नेचुरल डिज़ास्टर जब आए, कह सकते हैं कि बाढ़ आई या फिर भूकंप वगैरह आए, इस वजह से भी इस सभ्यता का नाश हो चुका था। बार बार बाढ़ आने, नदियों का सूखना, मिट्टी की उर्वरता में ह्रास, लकड़ियों के लगातार इस्तेमाल से जंगलों का सफाया, भूकंप, ये सारी चीज़ इसकी हो सकती है कि इस वजह से ये लोग जो है मेसोपोटामिया के लोग पतन हो गया था इसका, ठीक है। तो इसके फिर यहाँ पर पाठगत प्रश्न आ जाते हैं। इन प्रश्नों को ऑब्वियसली आप खुद से करेंगे क्योंकि मैंने चैप्टर बहुत अच्छे से आपको समझाया है। सबसे पहला आपका प्रश्न है, भारत में सिंधु सरस्वती सभ्यता के दो स्थलों के नाम बताइए, ये आपको बताना है। निम्नलिखित कथनों में खाली स्थान भरने हैं आपको, ठीक है, ये आप करेंगे। उसके बाद आपका नीचे भी आपके प्रश्न कंटिन्यू हो रहे हैं, खाली स्थान वाले प्रश्न है। और उसके बाद सेकंड, मानव ने सर्वप्रथम किस धातु का, ये क्वेश्चन बार बार आ रहा है कि किस धातु का उन्होंने प्रयोग किया, तो इसका आंसर मैं खुद ही बता देती हूँ, तांबे की धातु का, ठीक है। तो तांबा इन्होंने इस्तेमाल करना स्टार्ट कर दिया था। उन नदियों का नाम बताइए जिनके बीच में, ये हमने ऊपर भी देखा और नीचे भी, तो कॉमेंट में मुझे बताइएगा। मिस्र की लिपि को क्या कहते हैं, ये आपको बताना है। हड़प्पा संस्कृति के चार शहरों के आपको नाम बताने हैं, ठीक है। तो मैंने बोला आपको याद करना है, तो ऑब्वियसली आपको बहुत अच्छे से उसको याद करना है। नेक्स्ट आपका लोहयुगीन समाज, इस चैप्टर को हम पूरा कवर करने वाले हैं। वीडियो थोड़ी लेंदी हो सकती है लेकिन काफ़ी ज़्यादा डिटेल में मैं आपको समझा रही हूँ, और वो अभी तक आप यहाँ तक आ गए हैं तो लाइक ज़रूर करिएगा वीडियो को। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक, लोहयुगीन समाज। यानी अभी तक हमने ऊपर देखा तांबे का समाज, यानी तांबे का युग जब आया, और कांस्य का युग आया, पाषाण युग आया, पत्थरों का युग आया। अब हम देखेंगे लोहे का युग कैसे स्टार्ट हुआ, ठीक है। लोह युगीन समाज कैसे स्टार्ट हुआ। लोह युग का मतलब वो समय जब लोहे का उत्पादन बड़े पैमाने पर शुरू हो गया और इसका आम इस्तेमाल होने लगा, ठीक है। लोह युगीन, लोहे लोहे का जब इस्तेमाल करना शुरू कर दिया तो वो होता ही लोह युगीन। ये करीब तीन हज़ार साल पहले आरंभ हुआ। लोह युग अलग अलग जगहों में विभिन्न समय पर आया। इसने लोगों के सामाजिक और आर्थिक जीवन में व्यापक परिवर्तन ला दिए। लोहा तांबा और कांस्य से बहुत सस्ता और मजबूत था। लोहे के औजारों ने हमारे पूर्वजों को जंगल साफ करने और कृषि के विस्तार के लिए अतिरिक्त ज़मीन हासिल करने में मदद की। आप देखते होंगे स्टील से जो सस्ता होता है वो लोहा होता है आज भी। तो ये क्या हुआ कि लोहा जो था वो कांसे से और तांबे से बहुत ज़्यादा सस्ता था, तो लोगों ने इसको ख़रीदना स्टार्ट कर दिया और ये काफ़ी मजबूत भी था उनके मुकाबले, ठीक है। तो इसने इससे इन्होंने क्या किया, जब उनको कृषि करनी होती थी, जो एक्स्ट्रा चीज़ें, जो एक्स्ट्रा पेड़ उग जाते थे, उनको इन्होंने काटना इस लोहे के औजारों से स्टार्ट कर दिया था। इस तरह कृषि उपज में खासी वृद्धि हुई, ठीक है।
लोहे के इस्तेमाल से परिवहन और संचार पर ज़बरदस्त प्रभाव पड़ा। लोहे के हल और औजार के इस्तेमाल से पहिया और भी मजबूत मजबूत हो गया। जब यहाँ पर स्टार्ट होने लग गए पहियों को बनाना, हल बनाना, तो काफ़ी ज़्यादा मजबूत वो होते थे और काफ़ी इनका अच्छा फ़ायदा हो रहा था। नाव और पोत बनाने में लोहे के कीले और चादरें, ये सारी चीज़ें हैं कि लोहे का इस्तेमाल किस किस जगह पर होता था, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद लोह युग बौद्धिक प्रकृति का भी दौर था। इस दौर का सर्वाधिक महत्वपूर्ण विकास वर्णमाला की शुरुआत था और यहाँ से इन्होंने पुरानी चित्रलिपि पर आधारित लिखावट की जगह ली, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या हुआ, वर्णमाला बननी स्टार्ट हो गई, ठीक है। लोह युगीन युग में क्या हुआ, वर्णमाला आ गई और इन्होंने चित्रलिपि को हटा दिया। फिनिश, फिनिशाइयों ने 22 अक्षरों वाली वर्णमाला विकसित की। यह युग अधिक सब बड़े स्तर पर राज्यों के निर्माण का भी साक्षी है। जो सभ्यता लोह युग में फली वह देश थे ग्रीस, रोम, पर्शिया और भारत। भारत में भी ये सभ्यता आई। ये सभ्यता पूर्व युग से कहीं ज़्यादा विकसित है। ये सभ्यता पहले के जितने भी युग हुए उससे बहुत ज़्यादा विकसित सभ्यता थी। सबसे पहले इस सभ्यता का आ जाता है यूनानी सभ्यता, ठीक है। यूनानी सभ्यता करीब 2000 साल पहले से कुछ समय बाद यूनान में विकसित हुई थी। यूनानी है तो यूनान में ही हुई होगी। यूनान में अनेक स्वतंत्र नगर राज्य उभरे जो एक उल्लेखनीय शासन प्रणाली के रूप में विकसित हुए। नगर राज्यों का विकास यूनानी सभ्यता की एक अनूठी विशेषता है। हर एक नगर सुरक्षा के लिए दीवारों से घिरा होता था। यहाँ पर क्या हुआ, सुरक्षा के लिए अलग अलग दीवारें बना दी गई कि भाई अगर हमारे ऊपर अटैक भी होता है तो हम दीवार खड़ी कर देंगे जिस वजह से हम बच सकते हैं। नगर के अंदर किसी पहाड़ी का किला होता था और जिसके, जिसे एकोपोलिये कहते थे, ठीक है। एकोपोलिये किसे कहते हैं, यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है तो आप लिखेंगे किसी पहाड़ी पर जहाँ किला होता है तो उसे एकोपोलिया कहते हैं। उसके बाद यूनानी नगर राज्यों में सबसे प्रसिद्ध एथेंस और स्पार्टा थे। एथेंस धनी और सुसंस्कृत था, सांस्कृतिक था। एथेंस वासियों में लेखक, दार्शनिक, कलाकार और चिंतक शामिल थे। समाज गुलाम श्रम आधारित था, लेकिन नागरिकों के लिए लोकतांत्रिक शासन प्रणाली थी। पूरे यूनान में स्पार्टा की सेना सबसे ज़्यादा थी, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे अच्छी सेना कौन सी थी, स्पार्टा की। यहाँ पर दो नगर हमें बताए गए हैं, एथेंस और स्पार्टा। एथेंस जो था वो गुलाम तरीके के था, इसमें काफ़ी ज़्यादा लोग जैसे लेखक, दार्शनिक, कलाकार, ये सारे लोग आ गए, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा धनी भी था और सुसंस्कृत भी था। उसके बाद स्पार्टा, यहाँ युद्ध कौशल का प्रशिक्षण सर्वाधिक महत्वपूर्ण चीज़ माना जाता है। वहाँ कोई लोकतंत्र नहीं था, यहाँ कोई लोकतंत्र नहीं था, लेकिन यहाँ पर युद्ध के कौशल, युद्ध के कला सिखाई जाती किस तरीके से हम अपना बचाव कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें, वॉर वगैरह, ठीक है। स्पार्टा लगभग किसी सैनिक शिविर के समान था जहाँ हरेक से अपने वरिष्ठ की आज्ञा करती कारिता की उम्मीद की जाती थी। एथेंस और स्पार्टा में खासी प्रतिद्वंद्विता थी। यहाँ पर एथेंस और स्पार्टा इनमें हमेशा कंपटीशन रहता था, लेकिन दारियास प्रथम और जर्जेस की ताकतवर ईरानी सेना ने से दोनों साथ साथ लड़े। ठीक है, भले ही इनमें प्रतिद्वंद्विता थी यानी कंपटीशन था, लेकिन जब भी कोई युद्ध हुआ था, जब भी जैसे कि दारियास प्रथम और जर्जस की ताकतवर ईरानी सेना ने जब इनके ऊपर हमला किया तो ये लोग साथ होकर, साथ मिलकर इन्होंने वो युद्ध लड़ा। पेरिक्लीज का दौर एथेंस के लिए स्वर्ण युग था, लेकिन एथेंस और स्पार्टा के बीच सत्ताईस साल तक चले पेलोपोनिशिया युद्ध में एथेंस की हार हो गई। ठीक है, हार किसकी हुई? एथेंस की हुई। कौन से युद्ध में? इस युद्ध में। प्राचीन यूनानी कला, विज्ञान, साहित्य और मूर्ति कला में अग्रणी थे, इसीलिए यूनान का पश्चिमी सभ्यता की जन्म स्थल कहते हैं। सुकरात, अफलातून और अरस्तु महान दार्शनिक थे, उनके ग्रंथों का आज भी अध्ययन किया जाता है। तो ये पूरी चीज़ इसमें बताई गई है। ठीक है, यूनानी सभ्यता की ये सारी चीज़ बताई गई है इसमें। उसके बाद इसमें नीचे देख लिए, एक समय यूनानियों ने विशाल साम्राज्य भी खड़ा किया। मकदूनिया के सिकंदर ने, जिसे इतिहास में सिकंदर महान के नाम से जाना जाता है, तो हमेशा आप इस क्वेश्चन को ध्यान में रखिएगा, सिकंदर कहाँ से आया था? यूनान से आया था। ठीक है, जिसने पूरी धरती पर राज किया वो यूनान से आया था और यूनानी सभ्यता का यूरोप के बाहर जाकर सीरिया, मेसोपोटामिया, मिस्र, अफगानिस्तान, यहाँ तक कि मध्य एशिया और पूर्व पश्चिमी भारत के हिस्सों को जीता था। तो आप जानते हैं सिकंदर ने पूरे विश्व को जीता था, आधे विश्व को एक्चुअली। इस तरह यूनानी विचार और शिक्षाएँ दूर दूर तक फैल गई। सिकंदर तैंतीस साल की छोटी सी उम्र में मर गया था। इसके बाद उसका साम्राज्य छोटे छोटे हिस्सों में खंडित हो गया। बाद में रोमवासियों ने यूनान पर कब्जा कर लिया था। यूनान पर कब्जा किसने किया? रोमवासियों ने, जब सिकंदर मर गया। उसके बाद आती है रोमन सभ्यता। अभी तक हमने पढ़ी यूनानी सभ्यता, यूनानी सभ्यता पर रोमवासियों ने कर लिया कब्जा। तो अब पढ़ेंगे हम रोमन सभ्यता क्या होती है। रोमन सभ्यता यानी रोम की सभ्यता। रोम नगर मध्य इटली में टाइबर नदी के तट पर बसा है। रोमवासियों ने गणराज्य की स्थापना की। रोम गणराज्य का संचालन सीनेट करता था, जो बुजुर्गों का समूह था। सीनेट यानी जो बुजुर्गों का समूह होता है उसको सीनेट बोलते हैं। वे सीनेटर कहलाते थे। ठीक है, वे नेतृत्व के लिए हर साल दो सभा चुनते थे। ईसा पूर्व 200 तक रोम इटली की प्रमुख शक्ति बन चुका था। इसने इटली, ठीक है, इटली की, इटली में है ये, मध्य इटली में रोम, और यहाँ के वो मध्य इटली की बहुत ज़्यादा शक्ति बन चुका था। इसने भूमध्य सागरीय क्षेत्र के नियंत्रण के लिए बार्थेज, कार्थेज जैसी प्रतिद्वंदी का परास्त कर दिया था। ठीक है, पूर्व समाज में तीन वर्ग थे, पैट्रिशियन यानी कुलीन, प्लीबियन यानी आमजन और गुलाम। ठीक है, तीन समाज होते थे, कुलीन वर्ग और आमजन जो आम जनता होती है, और गुलाम वर्ग। ठीक है, रोमन सब अर्थव्यवस्था गुलाम श्रम पर आधारित थी। ठीक है, तो लोग जो थे यहाँ के वो गुलाम को अपने जितने भी गुलाम होते थे उनसे श्रम, उनसे लेबर का काम करवाते थे। धनी रोमन गुलाम रखते थे। इन गुलामों को अक्सर ग्लेडिएटर युद्ध के लिए प्रशिक्षित किया जाता था और इन गुलामों को क्या किया जाता था, इनसे युद्ध करने के लिए ट्रेनिंग भी दी जाती थी, जो गुलामों और जंगली जानवरों के बीच।
जो है लड़ा जाता था, ठीक है। तो रोम में अनेक गुलाम विद्रोह हुए, उनमें से एक का नेतृत्व स्पार्टाकस ने किया था, ठीक है। तो कई गुलाम विद्रोह हुए। अब ये गुलाम कौन होते थे, हमने देखा कि यूनानियों को गुल, जो था रोमन सभ्यता ने जीता, रोम ने जीता, तो इसलिए ये जो यूनानी हार गए थे वो ही इनके गुलाम आगे चलकर बने। तो इसीलिए इन्होंने जो है कई बार अपनी लड़ाई भी लड़ी, जैसे भारत को गुलाम बना लिया था अंग्रेज़ों ने, इसी प्रकार अंग्रेज़ों के खिलाफ भी भारतीयों ने लड़ाई लड़ी। तो वैसे ही रोम वासियों ने गुलाम बना लिया था यूनानियों को, तो यूनानी भी ऑब्वियसली लड़ाई लड़ेंगे ही, तो इसी चीज़ की यहाँ पर बात बताई गई है। रोम एक गणराज्य था, इसके बावजूद ताकतवर और प्रभावशाली नेता सत्ता के लिए लड़े। जूलियस सीजर एक ऐसा नेता था जिसने ज़बरदस्त शक्ति जमा ली थी और तानाशाह बन बैठा था। विरोधियों ने सीजर की हत्या कर दी और रोम में गृह युद्ध छिड़ गया, ठीक है। तो सीजर एक ऐसा नेता था जिसने रोम के लिए जो है अपनी ज़बरदस्त शक्ति उन्होंने उसने जमा ली थी और तानाशाह वो बन बैठा था, जिसके लिए रोम में गृह युद्ध भी छिड़ गया था। सारी चीज़ यहाँ पर बताई गई है रोम सभ्यता के बारे में, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं ईरानी सभ्यता। पहले हम ये देख लेते हैं कि यहाँ पर हुआ क्या है। उसके बाद ये पूर्वी क्या वर्ष 395 ईस्वी तक बेहतर प्रशासन के लिए विशाल रोमन सभ्यता को दो हिस्सों में बांट दिया गया। साम्राज्य का पूर्वी हिस्सा और उसके बाद बर्बर हमलों के चलते पश्चिमी भाग के पतन के बाद भी बना रहा। सम्राट ने बाइजेंटियम को एक नया नाम कॉन्स्टेंटिन सॉरी कॉन्स्टेंटिनोपल दिया। यह पूर्वी ऑर्थोडॉक्स ईसाइयत का केंद्र और बाइजेंटाइन का सम्राटों की राजधानी बन गया था, ठीक है। तो इसमें यही बातें बताई गई हैं कि उसके बाद ईरान आ गया और ईरानी सभ्यता आई, तो ये पूरी ईरानी सभ्यता बताई गई है यहाँ पे। लौह युग में फारस में आर्य कबीले रहते थे। फारस यानी आधुनिक इराक को फारस बोलते हैं। मीडीज नामक उनकी एक शाखा देश के पश्चिमी हिस्से में रहती थी, एक दूसरी शाखा दक्षिणी और पूर्वी हिस्से में रहती थी और फारसी कहलाती थी, ठीक है। तो अभी आप देखते होंगे फारसी लोग होते हैं, फारसी भाषा भी होती है, तो उसी की बात बताई गई। ईरानी सभ्यता फारस में थी। मीडीज ने एक शक्तिशाली राज्य की स्थापना की जिसमें ईरान का विशाल इलाका शामिल था। पहले फारसियों को भी उनका प्रभुत्व स्वीकार करना पड़ा। पारसी राजाओं में से एक साइरस ने 550 ईसा पूर्व में पारसियों को एक एकताबद्ध किया और मीडीज को पराजित कर एकेमेनिड साम्राज्य की स्थापना करी, ठीक है। तो इसने क्या किया, इसने जितने भी लोग थे उसको इकट्ठा किया और वैसे ही एक लड़ाई लड़ी। उसके बाद ये लोग जीत गए और इन्होंने क्या किया, एकेमेनिड साम्राज्य की इन्होंने स्थापना की। इसने एक ताकतवर सेना संगठित की और एक एक कर बेबीलोन, असीरिया और एशिया माइनर को जीत लिया। द्वारा दारा प्रथम ईरान का महानतम सम्राट था, सबसे महानतम सम्राट था दारा प्रथम, ठीक है।
उसके बारे में पूरी ये बात बताई गई है। आ, उसका साम्राज्य सिंधु नदी के से लेकर भूमध्य सागर के पूर्वी छोर तक फैला था। उसने जो था परसु परसेपोलिए के अपनी राजधानी बनाई। एकेमनी वंश के सम्राट के शासनकाल में ईरानी कला, वास्तुकला और मूर्तिकला का विकास हुआ। इसने नौ शक्तिशाली नौसेना भी संगठित की। यहाँ पर उसने वास्तुकला, मूर्तिकला इन सबको स्टार्ट कर दिया। फारसी सम्राट योग योग्य प्रशासक थे। उन्होंने अपने साम्राज्य को प्रांतों में विभाजित किया जिनका प्रशासन क्षत्रप कहते करते थे। ठीक है, फारसी अच्छे सैनिक थे और उनके पास मजबूत घुड़सवार सेना तथा नौसेना थी। उनके पास लोहे के हथियार थे। हालांकि सिकंदर महान ने उन्हें परास्त कर दिया था, लेकिन फारसियों का खात्मा नहीं हुआ। वहाँ पर सिकंदर महान भी पहुँचा था, उसने भी उनको परास्त किया, हराया, लेकिन फिर भी इनका जो खात्मा था वो पूरी तरह नहीं हुआ। और फिर उसके बाद क्या हुआ, पार्थियों और सासानी सम्राटों के तहत उनकी सभ्यता और संस्कृति फलती फूलती रही, लेकिन अंततः सातवीं सदी ईस्वी में अरबों ने उन्हें जीत लिया। ठीक है, तो उन्होंने उन्हें किसने जीत लिया, अरबों ने जीत लिया। हिंद आर्यों की तरह फारसी पहले प्रकृति की शक्तियों की पूजा करते थे। वे सूर्य देवता, आकाश देवता और अन्य कुछ देवता को मानते थे। तो यहाँ पर ये लोग किसे मानते थे, सूर्य देवता को, आकाश देवता को और कुछ और जो देवता थे इनको ये लोग मानते थे। वे आग को पवित्रता का प्रतीक मानते थे। यहाँ पर ये लोग मानते थे कि आग जो है वो पवित्रता का प्रतीक है। वे आग से जुड़े कर्मकांड करते और पशुओं की बलि दिया करते थे। यहाँ पर इन्होंने पशुओं की बलि देना स्टार्ट किया था। बाद में एक धार्मिक उपदेशक जरुस्रुस्त ने उन्हें सिखाया कि तमाम देवता से ऊपर अहुर मजद है, वह स्वर्ग और प्रकाश का मालिक है जो लोगों को ताकत और ऊर्जा देता है। जरुस्रुत के मुताबिक जीवन अच्छाई और बुराई के बीच एक सतत संघर्ष है। पारसियों का पवित्र ग्रंथ जेंद अवेस्ता कहलाता है। ठीक है, जेंद अवेस्ता के बारे में अगर क्वेश्चन आता है तो आप लिखेंगे पारसियों का वह पवित्र ग्रंथ है। ठीक है, तो इसमें इन्होंने ये सारी चीज़ें सीखी कि तमाम देवी देवताओं से ऊपर उनका अहुर मजद है जो लोगों को अच्छाई और बुराई के बीच में जो है सबक सिखाता था। ठीक है, यहाँ पर हमारी जो सभ्यताएं हैं वो यहाँ पर कंप्लीट हो जाती हैं। ठीक है, ईरानी सभ्यता तक हमने पढ़ लिया। उसके बाद भारत वैदिक काल में कैसा था, वेद वेदों का काल कैसा था यहाँ का, तो वो हम पढ़ने वाले हैं। भारत में वैदिक काल यानी वेदों का काल आया, जब वेद बने तो वो किस टाइप से बने। प्राचीन भारतीय इतिहास में एक नए चरण की शुरुआत वैदिक युग से होती है, जिसका आरंभ करीब 1500 ईसा पूर्व भारत में आर्यों के आगमन से हुआ। ये आर्यों के आगमन, आर्य जब आए तो यहाँ पर वैदिक काल की स्टार्टिंग हुई। ये युग लगभग एक हज़ार वर्षों का था, जिस दौरान कई आर्थिक, सामाजिक और धार्मिक परिवर्तन हुए। एक हज़ार वर्ष तक आर्य यहाँ पर रहे थे और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बदलाव आए, इसलिए वैदिक युग को बराबर अवधि के दो कालों में विभाजित किया जाता है। पहला है पूर्व वैदिक युग और दूसरा है उत्तर वैदिक युग। ठीक है, पूर्व वैदिक काल की जानकारी मुख्यतः ऋग्वेद से मिलती है। कहाँ से मिलती है? ऋग्वेद से मिलती है, जो कि प्रथम वेद है। सबसे पहला वेद आपको पता होगा ऋग्वेद है, और यहीं से हमें पूर्व वैदिक काल यानी पुराना वैदिक काल जैसा था वहाँ की जानकारी मिलती है। इस काल के लिए जब वैदिक कबीले पंजाब और अफगानिस्तान सहित भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी भाग में रहते थे, हमारे पास कोई खास पुरातात्विक प्रमाण नहीं है। यह शायद इसलिए है कि पूर्व वैदिक लोग प्राय घुमंतु जीवन व्यतीत करते। घुमंतु जीवन यानी घूम घूम कर अपना जीवन बिता देना, आज यहाँ है तो कल कहीं और, ठीक है। और किसी एक जगह पर लंबे समय के लिए नहीं टिकते थे। ऐसा इसलिए हुआ, हमें ज़्यादा जानकारी इसलिए नहीं मिल पाती है क्योंकि वो एक समय एक जगह पर नहीं टिकते थे, ठीक है। उनकी अर्थव्यवस्था मुख्यतः पशुपालन पर आधारित थी। मवेशी पालन आजीविका का मुख्य साधन था, किंतु घोड़ों, बकरियों और भेड़ों का भी उन लोगों के जीवन में महत्व था। थोड़ी बहुत खेती भी की जाती थी। समाज की इकाइयाँ थी परिवार, कुल और कबीला। जाति प्रथा नहीं थी। कबीले का मुखिया राजा कहलाता था और देवी देवताओं की पूजा की जाती थी, जिनमें इंद्र सबसे प्रमुख था, ठीक है। इंद्र भगवान की यहाँ पर पूजा होती थी और सबसे ज़्यादा इसमें जो थे परिवार, कुल और कबीले होते थे। जाति प्रथा नहीं थी यहाँ पर। वो लोग थोड़ी बहुत खेती भी जानते थे और पशुपालन बहुत ज़्यादा करते थे, ठीक है। उसके बाद आता है, ये हमने पूर्व वैदिक काल की बात की। उत्तर वैदिक काल कैसा था? उत्तर वैदिक काल के बारे में हम काफ़ी अधिक विस्तार से जानते हैं, इसे जिसके लिए हमारे स्रोत हैं विशाल उत्तर वैदिक साहित्य और प्रचुर पुरातात्विक सामग्री। क्योंकि वो लोग जो थे पूर्व वैदिक काल वाले, वो घूमते रहते थे, कभी इधर कभी उधर, तो इसलिए हमें उनके बारे में ज़्यादा नहीं पता, लेकिन इन लोगों के बारे में हमें बहुत अच्छी जानकारी है उत्तर वैदिक काल के बारे में, क्योंकि यहाँ उत्तर वैदिक साहित्य बनने लग गए और प्रचुर पुरातात्विक हमारे पास सामग्री भी है जिससे हमें इन लोगों के बारे में जानकारी मिलती है। उत्तर वैदिक साहित्य में शामिल है तीन धन, जैसे सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, ठीक है। उनके बारे में हमें जानकारी ऋग्वेद से मिलती है, लेकिन इनके बारे में हमें तीनों वेदों से जानकारी मिलती है। चारों वेदों के ऊपर रचे गए ग्रंथ यानी कि ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद। इस काल की ढेर सारी जगहों की भी खुदाई हुई है। हर जगह एक खास किस्म के मृदभांड मिले हैं, जिन्हें चित्रित धूसर मृदभांड अंग्रेजी में प्रिंटेड ग्रे वेयर कहते हैं। इसीलिए इन स्थलों को ची धूम्र यानी पी जी डब्ल्यू स्थल भी कहते हैं, ठीक है। बहुत सारी खुदाई हुई, उसके बाद हमें इनके बारे में पता चल गया। ये जो समुदाय होते थे वे बड़े पैमाने पर पूरब की ओर प्रस्थान कर सिंधु नदी दोआब और ऊपरी गंगा मैदान में बस गए थे। इस काल के अंत में पूर्व दिशा की ओर गए। तीन राज्यों की स्थापना की गई, काशी, कौशल और विदेह। खेतीबाड़ी अब प्रधान कार्य था, उसमें वो लोग खेतीबाड़ी नहीं जानते थे, इसमें ये लोग खेतीबाड़ी जान गए थे। कई फसलें यथा गेहूं, चावल और ईख उगाई जा रही थी। शिल्पों की संख्या भी बढ़ गई थी और लोहे के हथियार, औजार इस्तेमाल होने लगे थे। लोग अब गाँवों में स्थिर जीवन व्यतीत कर रहे थे। वो लोग घूम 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 कर अपना जीवन बिताते थे, यहाँ पर ये लोग स्थिर जीवन बिताने लगे थे। जाति प्रथा अब उभर कर चार वर्णों का रूप लेने लगी थी, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। राज और उसके आदमियों की शक्ति बढ़ गई थी और इसी अनुपात में सभाओं का महत्व घट रहा था। यज्ञ अब बड़े विस्तृत हो चले थे। इंद्र देवता का महत्व कम हो गया था और नए देवता जैसे कि प्रजापति अब मुख्य हो गए थे।
इस काल के अंत में यज्ञों के कर्मकांड के विरुद्ध एक प्रतिक्रिया भी देखी जा सकती है, खासकर उपनिषदों में। जो चीज़ें ऊपर हो रही थी, पूर्व वैदिक काल में हो रही थी, उत्तर वैदिक काल में बिल्कुल उसका अपोजिट होने लग गया, ठीक है। इंद्रदेव को मानना यहाँ पर कम हो गया, जबकि पूर्व वैदिक काल में उनको बहुत ज़्यादा माना जाता था। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। उसके बाद है वैदिक वैदिकोत्तर युग, ठीक है। तो इस युग में क्या हुआ, यानी वैदिक उत्तर, यानी वैदिकों के बीच में क्या क्या चीज़ें हुई, वो सारी चीज़ जानेंगे। छठी सदी ईसा पूर्व में उत्तर और पूर्व भारत में बड़े राज्य उभरे, जिन्हें महाजनपद कहते थे। बड़े राज्यों को कहते हैं महाजनपद। इस तरह के सोलह राज्य थे, अंग, मगध, ये सारे राज्य यहाँ पर बन गए, ठीक है। जन उनमें से मगध, कोसल और अवंती सर्वाधिक शक्तिशाली थे। कृषि के विस्तार, शहरीकरण की शुरुआत, व्यापार उद्योग के विकास और क्षेत्रीय राजाओं, राज्यों के उद्भव से समाज में नई शक्तियों को जन्म दिया। इस तरह छठी शताब्दी ईसा पूर्व सामाजिक धार्मिक रूपांतरण का भी एक दौर था। लोगों ने कर्मकांडी, ब्राह्मणवाद और वैदिक जो है बलि प्रथा के खिलाफ अपना संतोष व्यक्त किया। यहाँ पर लोग जो है बलि प्रथा उनसे हट गए। वो लोग कहते हैं कि अब हम बलि प्रथा नहीं करेंगे। अनेक पंथ उभर कर आए, इनमें जैन और बौद्ध धर्म प्रमुख है, ठीक है। तो यहाँ पर जैन और बौद्ध धर्म की बात हो गई। बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध का जन्म बताया गया है कि बौद्ध धर्म के संस्थापक यहाँ पर आए गौतम बुद्ध, ठीक है। वो कौन थे? राजा सुधोषण के पुत्र थे, बेटे थे। उनतीस वर्ष में गौतम ने घर छोड़ दिया और बोध गया में पीपल के पेड़ के नीचे बोधि ज्ञान प्राप्त किया। उन्होंने अब पहला उपदेश वाराणसी के निकट सारनाथ में दिया था। उनकी शिक्षाएँ में चार आर्य सत्य और अष्टांगिक मार्ग शामिल है। युद्ध के अनुसार दुनिया दुख से भरी है, ये सारे उनके जो हैं क्या कह सकते हैं हम, उनके ज्ञान हैं। जैसे पहला, दुनिया दुख से भरी है, दूसरा, तृष्णा दुख का कारण है, तृष्णा पर जीत हासिल करके, ये सारे उनके जो हैं अच्छी शिक्षा उनकी बताई गई है। और 180 साल की उम्र में उत्तर प्रदेश कुशीनगर में उनको निर्माण प्राप्त हुआ, ठीक है। ऋषभनाथ जैन धर्म के संस्थापक थे। बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध, जैन धर्म के संस्थापक ऋषभनाथ थे। वर्धमान महावीर इस पंथ के चौबीसवें और पार्श्वनाथ तेईसवें तीर्थकर थे। महावीर का जन्म वैशाली के निकट कुंडा ग्राम में पाँच सौ चालीस ईस्वा पूर्व में हुआ। उनके पिता ज्ञानिक क्षत्रिय कुल के प्रमुख थे। महावीर तीस साल की उम्र में संन्यासी हो गए। उन्होंने बयालीस साल की उम्र में ही कैवल्य प्राप्त किया। उन्होंने तीस साल तक उपदेश दिए और चार सौ अड़सठ के पूर्व में राजगीर के निकट पावापुर में उन, उनको निर्वाण प्राप्त हो गया। उनके अनुयायी जैन कहलाते हैं। जो भी जैन धर्म को अपनाते हैं उन, उनको जैन बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर वर्धमान महावीर जी के बारे में बात हो रही है, ठीक है। तो उन्होंने क्या क्या चीज़ें करी वो सारी चीज़ें यहाँ पर हैं।
जैन धर्म में सर्वशक्तिनाश ईश्वर का स्थान नहीं है, ये देवी देवताओं को महत्व देता है, लेकिन उन्हें जैन शिक्षकों से नीचे का स्थान देते हैं। जैन मत का मुख्य उद्देश्य पार्थिव बंधनों से मुक्ति पाना है। बौद्ध धर्म की तरह यह कर्मकांड और वैदिक ब्राह्मणवाद का विरोध करता है। यहाँ पर भी कर्मकांड जैसे यज्ञ वगैरह होते हैं, इन सब का यहाँ पर भी विरोध किया जाता है। ये जाति व्यवस्था का भी विरोध करता है और कर्म के सिद्धांत तथा पुनर्जन्म को स्वीकार करता है। ठीक है कि कर्म अगर हम अच्छा करेंगे तो हमें अच्छा ही फल मिलेगा, ये सारी चीज़ें ये मानता है। और उसके अलावा ये जाति व्यवस्था, जाति के ऊपर बिल्कुल भी मतलब उसका कह सकते हैं विरोध करता है ये, ठीक है। और पुनर्जन्म को मानता है कि अगर इंसान मरा है तो उसका दोबारा जन्म भी होगा। इसके अलावा यहाँ पर इसके सारे जितने भी सिद्धांत हैं वो दे दिए गए हैं। सच्चाई का मार्ग चुनना चाहिए, अहिंसा नहीं करनी, चोरी नहीं करनी चाहिए, जो भी बेसिक बातें होती है वो सारी चीज़ें। उसके बाद पाठगत प्रश्न आ जाते हैं। यूनान के दो महत्वपूर्ण नगर राज्यों के नाम आप मुझे लिख कर बताएंगे। रोम किस नदी के स्थित तट पर है ये बताना है। और उसके बाद ये खाली स्थान आपको खुद से भरने हैं, ठीक है। और उसके बाद वैदिक उत्तर युग में लोगों की मुख्य आजीविका क्या थी, पांचवा, छठा और सातवां। देखिए यहाँ पर जैन धर्म का संस्थापक किसे माना, बौद्ध धर्म का संस्थापक कौन था, और ये देखिए ये क्वेश्चन आपको करने हैं। उसके बाद अगेन क्रियाकलाप आ जाएगा और नेक्स्ट आपका मौर्य काल, ये जो है टॉपिक स्टार्ट होता है, यानी मौर्यों का काल। जब यहाँ पर मौर्य आए तो क्या काल हुआ, बिंबिसार और अजातशत्रु और महापद्मानंद जैसे ताकतवर शासकों के अंतर्गत मगध साम्राज्य का बहुत विस्तार हुआ। नंद वंश के अंतिम राजा को चंद्रगुप्त मौर्य ने 322 ईसा पूर्व में परास्त कर दिया। चंद्रगुप्त ने पंजाब से यूनानियों की और गंगा नदी के नदों को भगाकर मौर्य साम्राज्य की स्थापना की। विजय और विलय की एक सतत प्रक्रिया से वह लगभग संपूर्ण भारत को एकताबद्ध करने में कामयाब रहा। तो यहाँ पर बताया गया है चंद्रगुप्त मौर्य जो थे उन्होंने मौर्य सा, जो साम्राज्य है, मौर्य काल है, उसकी स्टार्टिंग की थी और सारी चीज़ें यहाँ पर चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में बताई गई हैं। जैसे चंद्रगुप्त मौर्य का प्रसिद्ध दार्शनिक और अध्यापक चाणक्य ने प्रशिक्षण दिया था, आप सभी को ये पता भी होगा। और इसके ऊपर तो काफ़ी ज़्यादा सीरियल्स भी बन चुके हैं कि चंद्रगुप्त मौर्य को किसने अपनी शिक्षा दी थी, चाणक्य ने, जिन्हें कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता है। कौटिल्य ने विद्वतापूर्ण ग्रंथ अर्थशास्त्र की रचना की, जो राजनीति अर्थव्यवस्था, किसने रचना की थी अर्थशास्त्र की, कौटिल्य ने या फिर चाणक्य ने, ठीक है। चंद्रगुप्त का बेटा और उत्तराधिकारी कौन था, बिंदुसार था, अमित्र घाट था, और इनको अमित्र घाट के नाम से भी जाना जाता है। कहते हैं कि उसने दक्कन जीतकर मौर्य साम्राज्य को मैसूर तक पहुंचा दिया था, ठीक है। तो उसके बेटे ने क्या क्या काम किया, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर हैं। उत्तराधिकारी के इस युद्ध में अशोक विजयी होकर मगध के सिंहासन पर आसीन हुआ। इसके बाद अशोक यानी जो आ, इसका बेटा था, किसका? चंद्रगुप्त का जो बेटा था, जब ये हार गया, बिंबिसार के मौत के बाद उसके बेटे जो थे वो हार गए, तो उसके बाद आया अशोक, ठीक है। तो अशोक ने क्या क्या किया, यहाँ पर ये सारे हैं। अशोक ने धम्म दिए थे, कुछ धम्म दिए थे, वो धम्म हम आगे पढ़ते हैं। वो एक परोपकारी राजा था, वो अपनी प्रजा के लिए बहुत ज़्यादा काम करता था, बहुत अच्छे काम करता था। धम्म की उसकी नीति धार्मिक सहिष्णुता, बड़ों की इज्जत, बूढ़ों की देखभाल, दया, सत्य और शुद्धता तब पर आधारित थी। तो धम्म का मतलब होता है धर्म, ठीक है, धर्म के मार्ग पर चलना वो होता है धर्म। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं, बेसिकली ऑब्वियसली आते ही आते हैं, तो आप इसको अपनी जनरल नॉलेज में से भी लिख सकते हैं। जैसे बड़ों की इज्जत करना एक धर्म है, ठीक है, बूढ़ों की देखभाल करना, दया करना, सत्य बोलना, सच बोलना, शुद्धता पर आधारित ये सारे धर्म यहाँ पर बताए गए हैं, ठीक है। उसके प्रयासों से बौद्ध धर्म भारत की सरहदों के पर भी फैला। चट्टानों और स्तंभों पर उकेरे उसके आदेशों से उसके शासन का विस्तृत ब्यौरा मिलता है। इसने क्या किया, अशोक ने अपने जितने भी ये अच्छी बातें बताता था उसको इसने चट्टानों पर या फिर पत्थरों पर लिखवाना स्टार्ट कर दिया, जिससे कि ये जो बातें हैं वो आज तक हमारे बीच में हैं। उसके बाद ये पूरा जो है मैप है जिसमें हमें बताया गया अशोक के शिलालेख कहाँ कहाँ पर पर हैं। उसके बाद क्या हुआ, अशोक की मृत्यु हो गई। उसके बाद जो साम्राज्य थे उसके टुकड़े टुकड़े हो गए। उस समय विदेशी हमले का भी डर था। देश की आर्थिक स्थिति जो थी वो खराब हो गई। मौर्य वंश का अंतिम राजा वशहरद कमजोर शासक था। तो आपको पता होना चाहिए मौर्य मौर्य वंश का अंतिम राजा कौन है, वशहरद, ठीक है। आ, उसके बाद महत्वाकांक्षी जनरल पुष्य मित्र शुंग ने एक सौ चौरासी ईस्वी पूर्व में उसकी हत्या कर डाली। किसने हत्या की थी? महत्वाकांक्षी जनरल पुष्यमित्र शुंग ने। मौर्य शासन के बाद पूर्व भारत में शुंग और दक्कन में सातवाहन शासन हुआ, ठीक है। तो ये पूरा संगम युग आ जाता है। संगम युग युग में क्या था? संगम युग से दक्षिण भारत में एक ऐतिहासिक दौर की शुरुआत हुई। संगम का अर्थ होता है विद्वानों और साहित्यकारों का जमा होना। मैदूर के, मदुरै के पांड्य राजाओं के शाही संरक्षण में साहित्यिक हस्तियों का जम पड़ा हुआ जो संगम के नाम से जाना गया। जब एक दूसरे का जब मिल जाते हैं लोग तो उसको संगम कहते हैं। तो इसमें यही चीज़ हुई। संगम साहित्य में प्राथमिक रूप से पांड्य राजाओं की चर्चा है, लेकिन उसमें चोल और चेर शासन की भी महत्वपूर्ण सूचनाएँ मिलती हैं। उसके बाद आ जाता है कुषाण युग। कुषाण युग में क्या हुआ? मौर्य साम्राज्य के पतन के बाद, यानी जब मौर्य साम्राज्य खत्म हो गया तो यूनानी शकों, पार्थ और कुषाणों ने भारत पर हमले किए। उन्होंने भारत के पश्चिमी और उत्तर पश्चिमी भागों पर शासन किया। कुषाण मध्य एशिया के युग कबीला की एक शाखा थी शाखा थी। कुषाण का पहला शासक कुजुला कद फिजीस था, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कुषाण का पहला शासक कुजुला कदफिशीस था। उसके बाद विमा कदफिशीस आया, विमा के बाद कनिष्क राजा बना, ठीक है। तो कनिष्क एक बहुत अच्छा राजा बना था। इसके बाद कुषाण वंश का महानतम राजा कनिष्क था। उसने कश्मीर को जीत लिया और गंगा के नदी मैदानों के इलाकों पर अपना आधिपत्य स्थापित कर लिया। उसके कब्जे में मध्य एशिया के काशगर, यारखंद और खोदोन थे।
पंजाब और अफगानिस्तान भी उसके साम्राज्य में शामिल थे। कनिष्क एक पक्का बौद्ध था, बौद्ध धर्म का ये था, ठीक है। उसके प्रयासों से बौद्ध धर्म चीन, मध्य एशिया और अन्य देशों में फैला। अब आप देखते होंगे चीन में बहुत ज़्यादा बौद्ध धर्म होता है, ठीक है। यहाँ पर चाइना में बहुत ज़्यादा लोग बौद्ध धर्म, बौद्ध, बुद्ध को बहुत ज़्यादा मानते हैं। ये क्या था? कला और शिक्षा का महान संरक्षक था। पुरुषपुर या पेशावर इसकी राजधानी थी। कनिष्क के उत्तराधिकारी वशिष्ठ, हुविष्क, कनिष्क द्वितीय और वासुदेव हुए। ये सारे इसके जो थे आ, क्या कह सकते हैं हम, इसके बहुत सारे उत्तराधिकारी थे, ठीक है। उसके मरते ही कुषाण साम्राज्य का पतन होने लग गया। जैसे ही वो मरा उसके बाद कुषाण साम्राज्य खत्म होने लग गया। उसके बाद आया गुप्त काल, हाँ ठीक है। ये गुप्त काल कब से कब तक रहा आपको ये पता होना चाहिए, 319 ईस्वी से 550 ईस्वी तक। चौथी शताब्दी में गुप्त वंश का उदय भारतीय इतिहास में एक नए युग की शुरुआत को रेखांकित करता है। श्रम और राजनीतिक फूट की जगह एकता ने ले ली, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, जैसे ही गुप्त काल आया तो लोगों के बीच में जितनी भी फूट थी या जितने भी उनके बीच में श्रम थे वो एकता में बदल गए, लोग एक होने लग गए, एक एकता आ गई उनके बीच में। शक्तिशाली गुप्त राजाओं के नेतृत्व और संरक्षण में भारतीय जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में उल्लेखनीय विकास हुआ। चीनी यात्री फाहियान के अनुसार उस काल में खूब खुशहाली थी। तो गुप्त काल एक बहुत अच्छा काल माना जाता है हमारे इंडिया के लिए, ठीक है। महाराजा श्री गुप्त को गुप्त वंश का संस्थापक बताया जाता है, आपको ये पता होना चाहिए गुप्त वंश का संस्थापक कौन है। उसके बाद घटोत्कच गुप्त आया, लेकिन यह चंद्रगुप्त था ये जिसने महा महाराजा धीराज को पदवी अपनाई, वह पहला प्रसिद्ध गुप्त राजा। सब चंद्रगुप्त जो था वो पहला प्रसिद्ध गुप्त राजा था। समुद्रगुप्त अन्य प्रमुख गुप्त सम्राट था, उसका बेटा, और ये सारी चीज़ें उनके बारे में बताई गई हैं, ठीक है। ये सारी आप पढ़ लीजिएगा। विजेता और शासक होने के बाद साथ ही चंद्र समुद्रगुप्त एक विद्वान, उच्च स्तर का कवि, कला और विद्या का संरक्षक तथा संगीतज्ञ था। उसने अश्वमेध यज्ञ करवाया, ठीक है। किसने करवाया? समुद्रगुप्त ने। समुद्रगुप्त के बाद चंद्रगुप्त द्वितीय आया, उसका उत्तराधिकारी बना। ये सारी चीज़ें यहाँ पर बताई। उसके बाद कौन उत्तराधिकारी बना? गुप्त काल के दौरान स्वतंत्र प्रशासन की प्रमुख प्रणाली थी। राजा के दैनंदिन और प्रशासन में मदद के लिए मंदिर परिषद के साथ अन्य अधिकारी भी शामिल थे। तो यहाँ पर क्या क्या चीज़ें होने लगी, उसमें क्या था, प्रांतों का प्रशासन गवर्नर करते थे, गवर्नर आ गए यहाँ पर, ठीक है। बहुत सारे मंत्री परिषद हो गए और उसके बाद जितने भी अधिकारी होते थे वो हेल्प करते थे राजा के बेसिकली कि वो कैसे अपना शासन करे और कैसे अच्छा शासन वो कर पाए। गुप्तोत्तर काल आया, फिर उसके बाद गुप्तोत्तर काल गुप्त साम्राज्य के पतन और थानेश्वर के महाराजा हर्षवर्धन के उदय के बीच के काल को भ्रम और विखंडन का दौर माना जाता है। इस समय भारत अनेक छोटे स्वतंत्र राज्यों में विखंडित हो गया था। हूण राज्य के अतिरिक्त उत्तर भारत में चार अन्य राज्य थे, ये मगध के उत्तर, गुप्त, कन्नौज के मोखरी, ये सारे यहाँ पर बातें बताई गई हैं, ठीक है। इसके बाद आता है हमारा इतिहास के इस काल में ब्राह्मणवादी हिंदू धर्म ने दृढ़ता पाई, ठीक है। गुप्तोत्तर काल में जो थी दृढ़ता पाई थी लोगों ने।
और ह्वेन सांग ने भारतीय समाज में जाति व्यवस्था की मौजूदगी के बारे में लिखा है, ठीक है। उसके बाद इसमें क्या हुआ, यहाँ पर बौद्ध धर्म खत्म होने लग गया। वैष्णव, शैव और जैन मत भी प्रचलन में थे। वैष्णव, शैव और जैन मत आए, यानी जैन धर्म आए, लेकिन बौद्ध धर्म जो था वो धीरे धीरे यहाँ पर खत्म होने लग गया। उसके बाद भारतीय सभ्यता एक नज़र में, यानी भारतीय सभ्यता किस प्रकार की थी ये देख लेते हैं। विश्व इतिहास में भारतीय सभ्यता की एक महत्वपूर्ण जगह है। प्रारंभिक यूनान और रोम की तरह भारत में भी लोकतांत्रिक और गणराज्य शासन प्रणाली रही है। हमने दर्शन और विज्ञान की विभिन्न शाखाओं में ज़बरदस्त प्रगति की की है और खनित खो खगोल शास्त्र, ये सारी चीज़ें इसमें आ गई थी भारतीय सभ्यता में कि चिकित्सा में भारत का उल्लेखनीय योगदान है। आर्यभट्ट और ये सारी, आर्यभट्ट आपने पढ़ा होगा कि गणित का उन्होंने जो था, जितने भी इसके बाद इन्वेंशन होने लगे वो हमारी भारतीय सभ्यता से ही होने लगे। प्राचीन में जो थे वास्तुकला, चित्रकला, मूर्तिकला, ये सारी चीज़ें आने लग गई। अशोक के लाट, अजंता, अलोरा की गुफाएँ, दक्षिण भारतीय मंदिर वास्तुकला, सांची के स्तूप, ये सारी चीज़ें मतलब मंदिर बनने लग गए, बहुत सारी चीज़ें अच्छी होने लग गई, विद्वान आने लग गए, शिक्षक आने लग गए, ठीक है, ज्ञान और विज्ञान ये बढ़ने लग गया हमारा, ठीक है, ये सारी चीज़ें इसमें आने लग गई थी। उसके बाद आपके पाठगत प्रश्न हैं, उत्तर वैदिक काल के लोगों के मुख्य व्यवसाय क्या थे ये आपको बताना है, कमेंट में मुझे बताइएगा। अशोक ने कलिंग युद्ध के बाद कौन सा धर्म अपनाया था? अशोक ने कलिंग युद्ध के बाद बौद्ध धर्म अपनाया था, ठीक है। उसके बाद प्राचीन भारत में चार मुख्य शिक्षा के केंद्र कौन से थे? प्राचीन भारत के दो प्रमुख वैद्य के नाम बताने हैं और ये आपके रिक्त स्थान आ जाते हैं। तो यहाँ पर आपके पूरे पाठांत प्रश्न दिए हुए हैं, मतलब पूरे पाठ में आपने क्या-क्या प्रश्न पढ़े हैं वो सारे आपको इस तरीके से लिखने हैं। मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा जो भी क्वेश्चन आप कर पाते हैं, ठीक है। आई होप आप सारे क्वेश्चंस कर पाएँ और ये पूरे नीचे तक आपके प्रश्न आ जाएंगे और नीचे आपके प्रश्नों के उत्तर भी दिए हुए हैं, लेकिन आपको उत्तर नहीं देखने हैं, मुझे बिना देखे अपने मन से जो आपको समझ आया है, मैंने जो पढ़ाया है वो आप मुझे बताएंगे और यहाँ पर आपका चैप्टर हो जाता है कंप्लीट, ठीक है। आई होप मेरी इस वीडियो से आपकी हेल्प हुई हो और आपको समझ में आया हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा बच्चे कंफ्यूज थे कि मैम social Science करवाओ, तो मैं पूरे आपके chapters करवाने वाली हूँ। जल्दी से आप वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, और चैनल पर नए हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो, ताकि आपकी जितनी भी exam ki taiyari है वो हम बहुत अच्छे से करवा पाएँ। साथ ही साथ बेल आइकॉन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि आपकी लेटेस्ट अपडेट्स आपको टाइम टू टाइम मिल जाएंगे इससे। Thanks for watching.